ऑल. आई होप आप सब लोगों को मेरी आवाज आ रही है। Can you hear me? आप सब लोग मुझे सुन सकते हैं? ओके, सो एक बार मैं रीचेक कर लेता हूँ सबसे and then we will start. Okay, let me मुझे थोड़ा सा टाइम दो, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। ओके, सो मुझे ग्रीन सिग्नल मिल गया है। ओके, तो मुझे ग्रीन सिग्नल मिल गया है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। वैसे तो आ, वैसे तो हम लोगों को टेक्नोलॉजी को आ, कहते हैं ना सत सत नमन करना चाहिए, थैंक यू सो मच बोलना चाहिए, बट सम टाइम कभी कभार ऐसे भी होता है कि टेक्नि टेक्निकल कुछ ग्लिच आ जाते हैं जिसकी वजह से चीज़ें थोड़ी ऊपर नीचे हो जाती है, तो इसलिए मैंने रिकन्फर्म कर लिया है और अब मुझे पता है मैं आप लोगों तक पहुंच गया हूं। आप लोग मुझे नहीं देख पा रहे हैं, ओके, मैं अपने आप को ही देख पा रहा हूं अभी, बट यस लास्ट थ्री इयर्स के अंदर ये ये भी हो गया, ये प्रैक्टिस भी हो गई है <laughs> राइट। तो कैसे हैं आप सब लोग? All good? ओके, एंड आप लोगों के घर पे सारे लोग कैसे हैं? फैमिली में सब लोग कैसे हैं? I hope by the grace of God, right, सब लोग सही होंगे, सब लोग खुश होंगे, सब लोग अच्छे से होंगे। ओके, एंड अभी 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 दिसंबर का महीना है, सर्दियां पड़ रही है, राइट? कहीं कहीं सर्दियां ज़्यादा है, कहीं सर्दी कम है, राइट? ओके, एनीवेज यही मतलब हमारे देश की यही वो है ना आ, कि हम हमें सर्दी भी मिलती है, हमें गर्मी भी मिलती है, हमें बारिश भी मिलती है, करेक्ट? जहां हम रहते हैं हमें सारे मौसम सारी चीज़ें मिल जाती है, राइट? ओके, सो स्टार्ट करें, बात करना शुरू करें। Okay, so before we start, before I start, सबसे पहले मैं अपने दिल से एक बात बोलना चाहता हूँ। ओके, uh, सबसे पहले तो उन सब लोगों को थैंक यू सो मच जिन्होंने मेरे बारे में आप लोगों को अभी कुछ बताया, राइट? आप सब लोगों को अभी पता लगा होगा कि कोई एक इंसान आने वाला है, राइट? तो वो मैं हूँ। एंड अभी तो उन्होंने बताया है कि कौन आने वाला है, बट मैं बताऊंगा आप लोगों को बिकॉज मुझे पता है आप में से कुछ लोग मुझे जानते हैं, कुछ लोग मुझे नहीं जानते हैं, बट मैं आप सब लोगों को बताऊंगा who I am, okay, and from where I come, what I have done, okay, और मुझे अभी कितना टाइम हो गया है और क्या चल रहा है मेरी लाइफ में। सो आई शेयर एवरीथिंग, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा, ओके। एंड उससे पहले, सबसे पहले मैं मैं लिटरली मतलब तहे दिल से मैं थैंक यू, एक ग्रेटिट्यूड देना चाहता हूँ to all my uplines and वो सारे लोगों ने जिनकी वजह से मैं यहाँ पे आज हूँ और जिनकी वजह से मैं आज ये PDS ले रहा हूँ, including my parents, my family, my upline, everyone, right. और स्पेशली माई अपलाइंस जिन्होंने मुझे ये मौका दिया है, जिनकी वजह से मैं आज आप लोगों से बात कर पा रहा हूँ, अपनी फीलिंग आज आपके सामने रख पा रहा हूँ, आपसे बात कर पा रहा हूँ। एंड सेकेंडली मैं उन सब लोगों को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ, मैं उन सब लोगों को बोलना चाहता हूँ welcome to the club, welcome to QNet, okay, welcome to the family. And आप आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने रिसेंटली ये डिसीजन लिया होगा, right, to start this business, to join this family. And I am telling you, ये आपकी लाइफ का सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया डिसीजन होने वाला है। और मैं आपको ये बात क्यों बोल रहा हूँ, because uh, आज के uh, पौने मतलब <clears throat> 2015 मतलब ऑलमोस्ट मुझे एट इयर्स होने वाले हैं in the month of February. सा, साढ़े सात साल पहले मैंने भी ये एक डिसीजन लिया था आप लोगों की तरह, मैंने भी यस टू QNet बोला था, ओके, मैंने भी ये BUSINESS स्टार्ट किया था। And I am telling you today I feel proud कि मैंने ये एक डिसीजन लिया। मैंने ये डिसीजन कैसे लिया, किन किन सिचुएशन से मैं निकला, क्या चैलेंजेस रहे मेरे साथ, I will share you my story today. But before that मैं आप लोगों को यही बोलूंगा कि आपने जिसके ऊपर भी BELIEF किया है, जिसके उस जिसके साथ भी आपने BUSINESS शुरू किया है, मैं आपको यही बोलूंगा आपको उनका हाथ पकड़ के रखना है, ओके, उनके साथ रहना है, ओके। आपने चार साल का एक वादा किया है, कमिटमेंट किया है, चार साल तक रहना है। आप इस BUSINESS को आ, महीना, दो महीना, छह महीने के लिए मत ट्राई करना, ओके। अगर आपने बोल दिया है कि I am there for you, आप उनके साथ चार साल तक हो तो आप चार साल तक फिर उनके साथ में हो, राइट। एंड <clears throat> दो तीन चीजें बोली गई होगी कि मैं आपको टाइम दूंगा, मैं सीखूंगा और मैं आपके साथ रहूंगा। And then we are into a very beautiful industry जिसके अंदर हमें सब कुछ सिखाया जाता है, समझाया जाता है। एंड बाय द वे आप सब लोगों को ये बात पता होगी, we are part of a direct selling और NETWORK MARKETING इंडस्ट्री, जहाँ पे हमें कुछ भी नहीं आता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है, सब कुछ सिखाया जाता है, राइट। इस ब्रांड न्यू इंडस्ट्री जिसके बारे में हमें KNOWLEDGE नहीं होती है, this is what our seniors role. जब मैं आपकी जगह पे था तो मेरे सीनियर्स का ये रोल था to teach me, to guide me, to make मुझे उस लायक, उस काबिल बनाना कि मैं भी इस इंडस्ट्री में काम कर पाऊँ। सो वंस अगेन मैं आप सब लोगों को यही बोलूंगा कि welcome to the club, welcome to the family, welcome to QNet. And बस भगवान को भगवान को का शुक्रगुजार होना है और अपलाइन के साथ अच्छे से काम करना। मैं आपको यही बोलूँगा, मैंने लास्ट साढ़े आठ, साढ़े सात साल में मैंने यही किया है। मैंने हर बार बस ऊपर वाले को, खुदा को का शुक्रगुजार रहा हूँ कि मुझे ये BUSINESS इंडस्ट्री मिली है एंड मुझे ऐसे लोग मिले हैं, they are more than my brothers and my family basically today. Okay, so इसके बाद मैं अपने बारे में थोड़ा आप लोगों को बताता हूँ। Okay, who I am. Basically my name is Mohammad Naeem. आप अभी भी ये सोच रहे होंगे कि मैं मुझे दस मिनट बात करते हुए हो गए हैं, राइट? बट मैंने अभी बताया नहीं who I am. So basically my name is Mohammad Naeem, okay, and मैं आई कम फ्रॉम इंडिया। मैं इंडिया मैं मैं इंडिया से हूँ और राजस्थान से हूँ। ओके, राजस्थान में भी अगर मैं आपको और थोड़ा आगे जाके बताऊँ तो I come from Ajmer. Okay, and एक बहुत हम्बल और एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आता हूँ। ओके, और बेसिकली गांव से आता हूँ। ओके, बट अब मुझे ये समझ में आया कि चाहे गांव हो चाहे शहर हो, it is all like you know it is your self desire, right, कि हमें क्या करना है और क्या बनना है। But I come from a village and बहुत अच्छी बात ये रही मेरे साथ जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ आज कि मेरे पिताजी जो हैं वो टीचर हैं और बिकॉज ऑफ दैट शायद घर में जो है ना मुझे बहुत सारी चीज़ें मैंने सीखी है इन टर्म ऑफ, अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो एज ए डिसिप्लिन। तो पिताजी टीचर थे और <laughs> मुझे पता है आप में से जिसके भी पिताजी टीचर हैं, स्पेशली अगर आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो घर का माहौल कैसा रहता होगा, राइट। मुझे अभी भी याद है सात से साढ़े सात बजे बाद में घर के दरवाजे भी बंद कर देते थे पिताजी कि अब घर से कोई बाहर नहीं निकलेगा और जो बाहर गया वो बाहर ही रहेगा। फिर वो घर में एंट्री होती थी तो फिर उसका अलग ही स्वागत होता था, राइट। तो मेरा बहुत बार ऐसे अलग से स्वागत किया है उन्होंने जब साढ़े सात बजे के बाद मैं घर पे आया हूँ। बट वही सारी चीजें मुझे आज भी याद है, वो, वो सारी चीजें आज भी मुझे याद है और आज भी मेरे साथ में है। और आज मुझे, मुझे सच में अच्छा फील होता है कि इट्स, इट्स वेरी गुड कि लाइक यू नो जो पेरेंट्स थे वो बचपन में बहुत टफ थे, बट जो उनका गाइडेंस है, जो उनकी, जो उनका कल्चर है, जो उन्होंने सिखाया है, उन्होंने जो सिखाया है, वो सब सारी चीजें शायद आज भी काम आ रही है। ओके, फैमिली बहुत बड़ी थी और बड़ी है अभी भी। So we are four brother two sister, mummy papa सब मिला के आठ लोग थे। एंड आठ लोगों की फैमिली में आई एम एल्डर वन, इन भाइयों में मैं सबसे बड़ा हूँ। एंड बीइंग भाइयों में सबसे बड़ा होने की वजह से घर पे बहुत बहुत सारी चीजें ऐसी थी जिससे कि मेरे मन में, मतलब मुझे हमेशा ये एहसास दिलाया गया कि आप घर में सबसे बड़े हो, आपको सेंसिबल होना पड़ेगा, आपको रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा, पढ़ाई में ध्यान देना पड़ेगा, अच्छी पढ़ाई करनी पड़ेगी, अच्छे मार्क्स लाने होंगे सो दैट आपकी अच्छी जॉब लग जाएगी, तो घर पे भी एक शोल्डर मिलेगा, हमें भी एक कहते ना एक हेल्प मिलेगी in term of finance, right. क्योंकि मैं अगर पैसे कमाने लगूंगा तो घर वालों को भी एक सहारा मिलेगा। एंड ये सारी चीजें देखते देखते मैं बड़ा हुआ हूँ। एंड आई एम नॉट मैं with due respect to every parents, right, but मैंने, मैंने और अपने गांव में और जहां से मैं आया हूँ वहां पे मैंने ये सारी चीजें बहुत देखी है। छोटी-छोटी चीजों को लेके मैंने ना कन्वर्सेशन होता हुआ बहुत देखा है इन टर्म ऑफ फाइनेंस, पैसों की वजह से, ओके, बहुत डिस्कशन होते हुए देखा है, बहुत बार्गेनिंग होते हुए देखा है छोटे-छोटे पैसों की वजह से, राइट। आज मुझे ये लगता है कि मैं भी शायद वो उन्होंने हमारी, उनका इंटेंट बिल्कुल क्लियर था हमारी अपब्रिंगिंग करने के लिए, राइट, हमें रेस करने के लिए, हमारी एजुकेशन के लिए, हमारी शादी कराने के लिए, घर बनवाने के लिए। लेकिन जब मैं बचपन में था तो मुझे कुछ नहीं पता था कि क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, how they are managing, but मुझे ये था कि why they are living like that, okay. क्योंकि हम टीवी देखते हैं या दूसरे, दूसरे दोस्तों को देखते हैं या जो गांव में जो रिच लोग होते हैं उनको देखते हैं, उनको देख के हम कंपेयर करते हैं, राइट, कि हमारे साथ ऐसा क्यों है या why we are doing this, right, bargaining all, छोटे थोड़े थोड़े पैसों के लिए हम क्यों इतना सब कुछ करते हैं। And from that time only मेरे मन में हमेशा ये रहता था कि वन डे, एक दिन ऐसा आएगा, उस दिन मैं कहते हैं ना अपने पैरों पे खड़ा होऊंगा, मैं अर्न करूंगा और आई, मैं कोशिश करूंगा, और कोशिश नहीं, मैं सच में ये कभी प्रॉब्लम आने नहीं दूंगा, which is called you know छोटी-छोटी चीजों को लेके बार्गेन होते हुए देखना, ये कभी मैं नहीं होने दूंगा। ये बहुत, बहुत बचपन से ही मेरे अंदर आ गई थी, लाइक यू नो मैं सिक्स सेवन क्लास में ही था तब से आने लगी। एंड मुझे अभी भी याद है टेंथ तक आते आते, दसवीं क्लास तक आते आते बहुत सारी चीजें बिल्कुल कहते हैं ना कांच और साफ शीशा मिरर और साफ होता गया, दिखता गया कि यस नहीं अब तो। एंड बाय द वे मैं पढ़ने में इतना अच्छा नहीं था। आप में से अगर किसी को लग रहा होगा कि मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है, मैं आप लोगों को आज एक बहुत अच्छी बात बोल सकता हूँ, ट्रस्ट मी, <laughs> मैं अपने तजुर्बे से बोल रहा हूँ, अपने दिल से बोल रहा हूँ, ओके, कि अगर आपके इंग्लिश में भी मार्क्स कम है, ट्रस्ट मी, इस इंडस्ट्री में आप दौड़ के काम करोगे, <laughs> आपका चल जाएगा। मैं आपको बोल रहा हूँ, बिकॉज मेरे इंग्लिश में भी मार्क्स कम थे, मेरे मैथ्स में भी मार्क्स कम थे और मेरे साइंस में भी मार्क्स कम थे। और मैं लोगों को बोलता हूँ, मैं अभी भी मेरे मैं बोलता हूँ, क्योंकि कुछ अब कुछ है ना, कुछ पहले डाउनलाइन थे, अब वो दोस्त हो गए, they are, they are teachers today. तो मैं पूछता हूँ भाई आप कौन से सब्जेक्ट के टीचर हो, तो बोलते हैं मैं साइंस का हूँ या मैं मैथ्स का हूँ। तो मैं उनको बोलता हूँ यार मुझे तो कभी समझ ही नहीं आया। But thanks to direct selling, network marketing industry and Dato Shri and all my uplines की ये सब नहीं होते हुए भी उन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट किया वहां पे, जो हम बहुत पहले से बोलते हैं कि आ, कोई इंसान फिर से लाइफ में एक बार चैंपियन बन सकता है। एंड ये मेरे साथ हुआ है। Okay, I don't say I am a champion, right, but अभी उस रास्ते पे चल रहे हैं, गाइडेंस सीख कर रहे हैं, उस रास्ते पे चल रहे हैं। ओके, बट टेंथ में जब था तो मेरे पेरेंट्स मुझसे ये एक्सपेक्ट करते थे कि मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा हो जाऊं।
बस वो एक ये एक्सपेक्टेशन उनकी मेरे से थी कि मेरे भी अच्छे मार्क्स आए, जैसे कि मेरे कजिन्स के आते थे या मेरे दोस्तों के आते थे, तो वो यही एक्सपेक्ट करते थे कि मेरे अच्छे मार्क्स आए। बट ट्रस्ट मी, कभी मतलब आई वाज एवरेज स्टूडेंट, पचास परसेंट मार्क्स लेके आता था पास होने के लिए, बिकॉज पिताजी टीचर हैं, उससे कम लेके आएंगे तो कहीं ना कहीं पूरे साल सुनना पड़ेगा, पचास परसेंट लेके आएंगे तो दस पंद्रह दिन गर्मी गर्मी की छुट्टियों में सुनना पड़ेगा, फिर नई क्लास में एडमिशन हो जाएगा। तो दसवीं क्लास तक सब कुछ ऐसा चला। एंड दसवीं के बाद मुझे ऐसा लगा कि मुझे, अ, अब अच्छे से पढ़ाई करना है, राइट। मुझे अगर अच्छे से पढ़ाई करनी है तो मुझे अब होश संभालना पड़ेगा। एंड ये होश संभालने के लिए मैंने सोचा कि मैं हायर स्कूलिंग जाऊंगा और मैं अपने गांव को छोड़ के, बिकॉज मेरी स्कूलिंग जो थी मेरे गांव में ही हुई थी, मैं दूसरे गांव में जाऊंगा, वहाँ के बड़े स्कूल में पढ़ाई करूंगा। बट वो हो नहीं पाया because, because of my like मेरे दसवीं के मार्क्स देख के उनको लगा कि नहीं नहीं ये इसको यहीं रखो, यहीं पढ़ाओ। तो फिर हाँ, बट टेंथ के बाद जब मैंने घर का ऐसा सिनेरियो देखा तो मुझे समझ में आया कि नहीं, मुझे सच में एक सेंसिबल लड़का बनना पड़ेगा, एक बड़ा लड़का हूँ तो बड़े लड़के के ट्रेट दिखाने पड़ेंगे, मुझे वैसी मेहनत करनी पड़ेगी, मुझसे उम्मीदें हैं। और मैंने भी ये देख लिया था कि अगर यही सब चलेगा तो कैसे काम चलेगा, मुझे भी कुछ करना पड़ेगा लाइफ में, पैसे कमाने पड़ेंगे। और उसकी वजह से फिर मैंने अपना ट्वेल्थ किया, फिर मैं ग्वालियर गया, ग्वालियर जाके फिर मैंने अपनी नर्सिंग की एंड मैंने अच्छा किया वहाँ पे, बिकॉज वो कितना इलेवेंथ से फिर होश संभाल लिए कि अब अच्छे से काम करना है। और कहते ना, खुदा का करम रहा है, आशीर्वाद रहा है कि मैं जैसे ही मैंने अपनी नर्सिंग कंप्लीट की और अगले नेक्स्ट मंथ मेरी जॉब लग गई। तो सोचो, आ, मेरे पिताजी एक सपना देख रहे हैं कि, आ, मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनूंगा और नेक्स्ट मंथ मुझे जॉब मिली। एंड मुझे अभी भी याद है, अगर किसी को ये, आ, एक, एक, एक राजस्थान में एक शहर है ब्यावर करके, मुझे वहाँ जॉब मिली इन 2007। ओके, 2007 में मैंने अपना, अ, अपनी नर्सिंग कंप्लीट की और मुझे जॉब मिल गई। लेकिन क्या हुआ, उस जॉब के अंदर मुझे थ्री थाउजेंड रुपीज़ मिलते थे एंड वो लाइक ट्वेंटी टू डेज के अंदर मुझे ये बात समझ में आ गई थी, अ, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री डेज में कि जितना मुझे मिलने वाला उतना तो मैंने ट्रांसपोर्टेशन और लंच और ब्रेकफास्ट और डिनर में ही खरा-, खर्च कर दिया, बिकॉज मैं चालीस किलोमीटर दूर ट्रेवल करके जाता था, तो हर दिन मुझे किराया देना होता था। तो ये मुझे समझ में आया कि यार ये तो शायद ये तो उतना इनफ नहीं है, इसमें तो कुछ बचना छोड़ो, अभी तो पापा से मांगना पड़ेगा। तो मैंने वो जॉब छोड़ी एंड देन एक डिसीजन लिया था कि बड़े शहर चलते हैं, बड़े शहर का मतलब दिल्ली आते हैं। एंड मैं दिल्ली आया, दिल्ली आने के बाद मैंने एक प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर जॉब की, Delhi heart and lungs hospital के अंदर। एंड वहाँ फिर मैंने एक क्रिटिकल केयर का कोर्स ज्वाइन किया, क्योंकि बचपन में यही सीखा था कि जितना अच्छा, and don't get me wrong है, मैं, मैं ऐसा नहीं है कि मैं कुछ, अ, अलग बोल रहा हूँ, बट यही था कि जितना अच्छा पढ़ सकते हो, जितने डिप्लोमा या डिग्री एक्स्ट्रा ले सकते हो, लेते रहना है, विच विल हेल्प अस कि उससे शायद कहीं ना कहीं हमारी जॉब में या अच्छी जॉब मिलने में या इंक्रीमेंट मिलने में हेल्प मिलेगी। ये ये बिल्कुल सुनते आते थे। तो ये था कि चलो दिल्ली चलते हैं और एक कोर्स कर लेते हैं। कोर्स किया, कोर्स करने के बाद उस हॉस्पिटल में जॉब मिल गई एंड देन वहाँ से फिर आरएमएल में जॉब मिल गई एंड देन और बहुत अच्छा रहा टाइम कि मुझे सफदरजंग में जॉब मिल गई and I was twenty one and half year old और जॉब मिल गई। तब तक मैंने बिल्कुल भी स्ट्रगल नहीं किया, लाइफ वाज गुड। जैसा जैसा सोचा वैसे वैसे होता गया बस कि लाइफ में पैसे कमाने हैं, पापा की हेल्प करनी है, कुछ जॉब पकड़नी है और थोड़ा सेंसिबल होना है। ये सब करते करते तो सफदरजंग पहुंच गया मैं। लेकिन जैसे ही मैं सफदरजंग पहुंचा तो सफदरजंग पहुंचने के बाद मेरी लाइफ में एक कहते ना, एक टर्निंग पॉइंट वहीं से आया मेरी लाइफ में। और वो वो टर्निंग पॉइंट क्या था सफदरजंग पहुंचने के बाद कि मैं एक ऐसे एरिया के अंदर रहता था जिसका नाम था सफदरजंग एंक्लेव। कुछ टाइम बाद में मैं उस एरिया के अंदर सफदरजंग एंक्लेव के अंदर शिफ्ट हो गया था। ओके, एंड सफदरजंग के अंदर जॉब कर रहा था। थ्री मंथ्स मैंने जॉब की और मुझे ये रियलाइज हुआ कि मेनी ऑफ माय फ्रेंड्स जो कि सफदरजंग में काम कर रहे थे वो एक सर्किल के लिए भाग रहे हैं जिसके अंदर हम बात करते हैं, वो वो हमेशा ये जो कि पुराने थे, जो हमारे मेरे सीनियर्स थे, वो घर लेने के बारे में सोच रहे थे, उनके बच्चों की स्कूलिंग के बारे में सोच रहे थे, एजुकेशन के बारे में सोच रहे थे, बहुत सारी चीज़ें के बारे में सोचते रहते थे। और मेरे साथ ये था कि मैंने तो जैसे ही मेरी जॉब लगी, पापा के साथ हमारा एग्रीमेंट हुआ कि अब इतनी सैलरी मिलती है, सो ट्वेंटी वन एंड हाफ के अंदर मुझे forty seven forty eight thousand I N R मिलते थे। तो पापा ने बोला कि बीस हजार तुम रखो, अठारह हजार तुम रखो, बाकी सब घर पे भेजो, बिकॉज कि अभी सिस्टर की शादी हुई है या बहुत सारी चीजें थी जिसकी वजह से घर को हेल्प करनी थी। तो ये एक, एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ, ये एग्रीमेंट हुआ। ओके, एंड मैं घर पे पैसे भेजने लग गया कि चलो सबसे पहले तो जो रीजन था मेरा कि I need to support my family, तो उसको शुरू करते हैं। तो सपोर्ट करना शुरू किया। एंड पैरेलली मन में यही ये भी था कि कि जो मैंने बचपन में देखा है वो सारी चीजें नहीं हो, इसके लिए बहुत मेहनत करना है। जब ये दिमाग में चलता था तो थ्री मंथ्स के अंदर मुझे ये समझ में आया कि जितने भी मेरे सीनियर्स हैं या जो भी जो भी मेरे से पहले के लोग हैं, एक चीज डेली कन्वर्सेशन में हमेशा सुनाई देती थी, वो था कि घर लेना है, बच्चों की स्कूलिंग करानी है और उनके लोन, ई एम आई, उन सबका डिस्कशन होता था। तो मैं ये सोचता था कि ठीक है, मेरी सैलरी बहुत अच्छी थी और मैं पापा को सैलरी दे, सैलरी से कुछ पैसा देने लग गया था, बट मैं ये सोचता था कि अगर यही चलता रहा तो अभी तो मैं पापा की प्रॉपरली हेल्प नहीं कर पा रहा हूँ, बिकॉज दिल्ली में मैंने सोचा था मुझे बहुत सारी चीजें अचीव करनी है, बेसिकली खरीदनी है, क्योंकि स्टोरी तो हमारी मुझे अभी भी याद है, हम टेबल फैन से सीलिंग फैन फिर कूलर से एसी पे आने की सोच रहे थे कि अब घर में एसी लगवाएंगे। जहाँ पे मैं रहता था दिल्ली में, एक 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 एलसीडी एलसीडी लगाएंगे, एलईडी, अब पहले एलसीडी चलते थे, एलसीडी लगाएंगे, एक मोबाइल फोन खरीदेंगे, क्योंकि उससे पहले मेरे पास एक मोटोरोला का फोन था, फिर ये था कि सैमसंग का फोन खरीदना है या फिर आईफोन खरीदना है, बट मेरे हाथ में तो बीस हजार ही बचते थे देने के बाद में। तो मैं यही सोचता था कि शायद लाइफ में तो ये सोचा था कि लाइफ बदल जाएगी, and don't get me wrong है, बट बदली नहीं, ट्रस्ट मी। बस ये था कि मैं वही हैंड टू माउथ आ गया था कि जो जितना मेरे पास बच रहा है उतना मैं रेंट दे रहा हूँ, खर्चा चल रहा है, यही सारी चीजें हैं। और उसमें भी मेरी एक एल आई सी और एक पी एल आई चलती थी, क्योंकि पिताजी टीचर हैं तो उन्होंने ये सब करवा दिया था कि एक एल आई सी पी एल आई कर लो, तो एक उसमें भी एक एल आई सी पी एल आई चलती थी और कुछ भी नहीं बचता था। जब कुछ नहीं बचता था तो तीन महीने के अंदर मुझे रियलाइज हुआ कि यार कुछ और करना पड़ेगा, लग रहा है कि कुछ और करना पड़ेगा। बिकॉज ये था कि एक एक होती है डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की जॉब, फिर एक होती है स्टेट गवर्नमेंट की जॉब, फिर एक, एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब। तो मैंने तो एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब करके देख लिया था, स्टेट गवर्नमेंट की भी कर ली मैंने, सेंट्रल गवर्नमेंट की भी कर ली मैंने, प्राइवेट भी करके देख लिया। लेकिन ये था कि तीनों सब करके देखने के बाद भी ये समझ में आया कि शायद वो सारी चीजें फुलफिल नहीं हो पा रही है जो मुझे करनी है, जो मैंने सोचा था बचपन में, वो छोटी छोटी चीजें थी। एंड तीन चार महीने निकलने के बाद ये समझ में आया कि चीजें अभी वैसी की वैसी है, कुछ चीजें आगे नहीं बढ़ रही है। और दोस्त इधर ये सोच रहे हैं कि घर खरीदना है, तो मैं भी ये सोचता था कि एक अपना घर अजमेर में है, राइट, अब वो घर तो यहाँ आएगा नहीं, मुझे अपना घर यहाँ बसाना पड़ेगा, मतलब जीरो से सब कुछ शुरुआत करनी पड़ेगी, राइट। मेरी शादी होगी, बच्चे होंगे, फिर मैं यहाँ पे घर लूंगा, फिर वो स्कूल जाएंगे, ये सारा सिनेरियो सोचते थे। तो सोचते थे कि यार जो ये लोग इतने सालों से जॉब कर रहे हैं वो भी अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो मैं तो बहुत न्यू हूँ यहाँ पे और मुझे अपनी अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है। तो मेरे सपने, फैमिली के सपने और ये जॉब शायद इससे नहीं हो पाएगा। सो, तब मैंने सोचा था कि मुझे कुछ काम करना चाहिए और मुझे कुछ तलाश करना चाहिए। एंड मुझे कुछ नहीं समझ में आया। एंड डोंट लाफ, मतलब हंसना मत, बट जो समझ में आया वही मैंने किया, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने बाय द वे इस BUSINESS को स्टार्ट करने से पहले गवर्नमेंट जॉब के साथ चार BUSINESS किए थे, चार सात चार पांच के बारे में और सोचा था, बट उसमें से ये चार चीजें अच्छी लगी थी जो मैंने की थी। QNET is fifth. तो सबसे पहले जो मैंने किया था वो ये था, हमने एक टिफिन सेंटर ओपन किया था। तो मेरा एक टिफिन सेंटर हुआ करता था इन 2010 के अंदर, नाइन टेन के अंदर मैंने ओपन किया, टेन के अंदर मैंने ओपन किया था, नाइन सितंबर के अंदर मेरी जॉब लगी थी। तो 2010 के अंदर मैंने एक टिफिन सेंटर चालू किया था। सिर्फ कॉन्सेप्ट यही था कि मुझे ना चार पैसे फालतू कमाने, एक्स्ट्रा कमाने, सो दैट अगर कल मैं अपना घर या अपनी लाइफ के बारे में अगर मैं सोचूं तो मुझे परेशानी ना हो, लाइफ उस सर्किल में ना जाए कि मैं सोचता ही रह जाऊं और टाइम निकल जाए। अभी तो मैं यंग हूँ, शादी नहीं हुई है और दिल्ली में ज्यादातर लोगों को जानता नहीं हूँ, तो टाइम वेस्ट नहीं करना है। ये बहुत क्लियर था कि टाइम वेस्ट नहीं करना है, कुछ ना कुछ करना है। तो एक टिफिन सेंटर ओपन किया, थोड़ा बहुत पैसा जो इधर उधर से किया, सोसाइटी से उठाया, ये सब करके मैंने एक टिफिन सेंटर ओपन किया।
टिफिन सेंटर हमारा अच्छा चलने लगा। मेरे पास कस्टमर थे जो कि परमानेंट कस्टमर थे मेरे पास, और वो परमानेंट कस्टमर कौन थे? जो कि सफदरजंग में जो मेरे साथ जॉब कर रहे थे। तो टिफिन सेंटर अच्छा चला। टिफिन सेंटर अच्छा चलने के बाद फिर मैंने कैंटीन लिया, गवर्नमेंट कैंटीन सफदरजंग का ही जो कैंटीन था उसका टेंडर मैंने लिया, क्योंकि हमारा सफदरजंग हमारा टिफिन सेंटर अच्छा फूड डिलीवर कर रहा था। तो फिर हमने कैंटीन का टेंडर ले लिया। जब कैंटीन का टेंडर लेके मैंने तीन साल उसको चलाया तो मैंने उसमें चार पैसे कमाए। लेकिन मुझे लगा कि शायद ये वो चीज़ नहीं है, इसमें यहाँ पे हालांकि मैं यहाँ पैसा कमा रहा हूँ, चीज़ें सही है, लेकिन कैंटीन का टेंडर हर साल बदलता है और चीज़ें हर साल वैसी नहीं रहेगी जैसी मैं सोच रहा था। तो सोचा कि कुछ ऐसा करते हैं जो लंबा चले और जहाँ पे कॉम्प्लिकेशन कम हो और लंबा चले और एक दिन कुछ ना करें तब भी पैसा आता रहे, ये सोचती। और तब तक मैं शायद और मेच्योर होता गया BUSINESS में। तो जॉब चल रही थी, टिफिन सेंटर किया, टिफिन सेंटर के बाद में कैंटीन किया, कैंटीन के बाद में मेरे दिमाग में एक आइडिया आया अबाउट दी कोचिंग सेंटर। तो एक कोचिंग सेंटर भी खोला और कैंटीन भी चल रहा था, कोचिंग सेंटर भी चल रहा था। एंड then coaching centre में भी मुझे ये समझ में आया कि नहीं, ये भी यार लंबी चीज नहीं है, ऐसा नहीं है जहाँ पे शायद मतलब लॉन्ग टाइम रिजल्ट आए इसके अंदर। जब तक शायद एक बैच चलाएंगे, दो बैच चलाएंगे, तीन बैच चलाएंगे, उसके बाद में शायद इसमें बहुत मेहनत करनी है और कुछ अता पता नहीं है, स्टेबल नहीं है ये, और इतना रिजल्ट भी नहीं आएगा, बल्क में मनी भी नहीं आएगा। तो फिर ये सोचा कि लंबा कौन सा चलेगा और बल्क में कहाँ पैसा आएगा, ये सोचा। तो एक ही दिमाग में आइडिया आया, क्योंकि आ, कभी भी कभी राजेंद्रा ढाबा के सामने से निकलते थे और या फिर कभी बीकानेर के सामने से निकलते थे तो समझ में आता था कि एक रेस्टोरेंट खोल लेते हैं, इसका अनुभव है अपने को। तो फिर मैंने अपना खुद का एक रेस्टोरेंट खोला था इन 2014, जिसका नाम था देसी तड़का, दा देसी तड़का। उसकी भी बहुत बड़ी स्टोरी है, कभी आप मुझे मिलोगे तो पर्सनली मैं बताऊंगा। बट हमने एक रेस्टोरेंट ओपन किया जिसका नाम था दा देसी तड़का। एंड जितना मेरे पास पैसा था सारा पैसा लगाया। पैसा लगाने के बाद पैसा लगा दिया, पैसा कुछ पैसा जमा था वो लगाया, कुछ पैसा लोन पे उठाया। लोन की कहानी भी अलग है। पिताजी को जब पता, घर में जब पता लगा कि इसने लोन ले रखा है तो थोड़ा और सिनेरियो बदल गया कि अरे लोन क्यों उठाया, सरकारी जॉब नौकरी है तुम्हारी, इतना सारा काम कर लिया तुमने, तुमने अभी भी लोन लिया है। तो लोन लिया, पैसे बचाए, सारा सब कुछ करके एक रेस्टोरेंट ओपन किया और अप्रोक्सीमेटली मेरा नियर अबाउट 45 टू 50 लैक्स मैंने उसके अंदर इन्वेस्ट किया।
ये सोच के कि बल्क में पैसा आएगा, ये सोच के कि जैसे आज ये हल्दीराम है, बीकानेर वाला है, राजेंद्र ढाबा है, एक दिन 10-15 साल बाद अपना सेटअप भी ऐसा होगा, अपनी भी इनकम इतनी होगी तो अपना भी लाइफस्टाइल ऐसा होगा। वो सारी चीजें जो बचपन में सोची थी वो शायद रिपीट नहीं होगी, मेहनत करके उसको सेट कर लेंगे। लेकिन मैं, मैंने बोला ना, हम में से बहुत सारे लोग जितने आप सुन रहे होंगे, अगर आपका कोई फैमिली BUSINESS है इट्स वेरी गुड, क्योंकि आपको थोड़ा बहुत अनुभव होगा ट्रेडिशनल BUSINESS क्या होता है। मुझे तो बिल्कुल नहीं पता था कि ट्रेडिशनल BUSINESS होता क्या है, बिकॉज मेरे पिताजी टीचर हैं और उनको उसके अलावा शायद कुछ ज़्यादा पता नहीं है और उन्होंने उसी <laughs> ज़िंदगी में ही सारा सब कुछ कर लिया था। तो मुझे ट्रेडिशनल BUSINESS के बारे में कुछ भी नहीं पता है। मैंने तो एक रेस्टोरेंट ओपन कर लिया 45-50 लाख रुपए लगा के, एंड देन मुझे ये समझ में आया कि हो गया, I am done, life set. अब ये जो है, अब ये रेस्टोरेंट मुझे पैसा देगा और उस पैसे से मैं वो सारी चीजें मैनेज कर लूंगा जो मैं लाइफ में सोच रहा था। बट ट्रस्ट मी, एक दो, एक, एक आध दो महीने तो जेब से पैसा लगा तो ऐसा लगा नहीं कि कोई दिक्कत है, लेकिन जब एवरी मंथ जेब से पैसा लगने लगा, बिकॉज रेस्टोरेंट नया था, राइट, कस्टमर बेस इतना अभी तक सेट हुआ नहीं था, मार्केटिंग इतनी हुई नहीं थी, लोग इतने खाने के लिए आते नहीं थे, इतने हमारे कस्टमर बने ही नहीं थे, तो हर महीने महीने का उसका ढाई तीन लाख रुपए का खर्चा था। लाख रुपए, लाख डेढ़ लाख रुपए रेस्टोरेंट में कमा के देता था और एक डेढ़ लाख रुपए मुझे जेब से लगाना पड़ता था। तो 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने, 7 महीने ऐसे लगाने के बाद मुझे ये समझ में आया कि दोस्त वापिस वहीं आ गए जहां से शुरू किया था। यही सोचा था कि कुछ पैसा कमाएंगे, लेकिन कुछ नहीं कमा पा रहे हैं, उल्टा जेब से लग रहा है, तो अभी क्या करना चाहिए। तो यही था, इसको सेट करते हैं, सेट करते हैं, सेट करते हैं, ऐसे करते करते दिसंबर, जनवरी, अ, हमने, हमने उसको ओपन किया था, अ, मार्च में, मार्च 2014 के अंदर, दिसंबर आ गया। दिसंबर आने के बाद मैं अभी भी यही सोच रहा था कि कुछ हो जाए लाइफ में, बट ट्रस्ट में तब तक आते आते लाइफ और खराब हो गई थी। मैं हमेशा यही सोचता था कि यार एंड, एंड 2009 से 2014 आ गया है, मैं भी 27 साल का हो गया हूँ, साढ़े इक्कीस साल से हम, अ, मतलब दिल्ली में मैं मजे भी मार सकता था, लेकिन मेहनत की थी कि एक कोई parallel source of income create कर लेते हैं, चार पैसे बना लेते हैं, एक अच्छा सोर्स ऑफ इनकम कर लेते हैं। मैं हमेशा ये सोचता था कि चार पैसे तो शायद सफदरजंग से दूर रखे बचा के भी कर लेंगे, लेकिन चार पैसे नहीं, थोड़ा बहुत जितनी मेरी सैलरी है उतना थोड़ा बहुत आए, पचास हजार रुपये भी अगर एक्स्ट्रा आए तब मैं सारी, तब मेरे सारे काम बन पाएंगे। अगर सिर्फ पांच दस हजार रुपए के लिए है तो शायद पांच दस हजार तो मैं सफदरजंग की नौकरी में ही थोड़ा और कंजूसी करके बचा लेता था। मैं अपने दोस्तों से ये शेयर करता था कि यार है ना दस पंद्रह हजार तो दस हजार रुपए तो शायद मैं सफदरजंग इंक्लेव में उस समय पंद्रह हजार रुपए, तेरह हजार रुपए रेंट देता था, बीस हज़ार रुपये पापा मुझे मेरे ऊपर रखते थे कि बीस हज़ार रख लो, उसमें तेरह हज़ार तो मेरे रेंट में चले जाते थे। तो मैं ये सोचता था कि दिल्ली से कहीं दूर जाके अगर मैं रहूँ तो थोड़ा बहुत पैसा बचा लूँगा मैं लाइफ में, लेकिन जितना मेरी सैलरी है उतना तो पैसा बचे, सो दैट सैलरी अगर पूरी खर्च भी हो जाए तो जो मैं एक्स्ट्रा कमा रहा हूँ वो मेरा पैसा बचे। ये मेरा थॉट प्रोसेस था और उससे मैं वो सारी चीजें मैनेज करूँ जो शायद मैंने बचपन में अपने घर में मिसिंग देखी थी, अपने चाइल्डहुड में मिसिंग देखी थी, जिन चीजों से थोड़ा बहुत किरकिर रहता था, जहाँ जो जो चीजें बोदर करती थी उन सब चीजों को कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन नहीं हुआ। एंड एंड मुझे अभी भी याद है, मार्च से मैंने ओपन किया, छह महीने चलाने के बाद मैं हर रात यही सोचता था, हर रात यही दुआ माँगता था कि मुझे कुछ मिल जाए, इसके अलावा भी अगर कुछ है तो मिल जाए। एंड डोंट लाफ, मैं सच में यही सोचता था कि सुबह उठूं और घर के बाहर जाऊँ तो थोड़ा बहुत पैसा मिल जाए किसी बोरी वोरी में रखा हुआ। ट्रस्ट में मैं ये सोचता था, मतलब मैं हमेशा ये सोचता था कि कुछ तो कुछ तो अजूबा हो जाए, कुछ तो मिरेकल हो जाए और लाइफ सेट हो जाए। बिकॉज़ लाइफ सेट नहीं है, लाइफ वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए। एंड मैं ढूंढता रहा, मैं ढूंढता रहा कि कुछ तो होगा। मैं लुकर था ट्रस्ट में, जॉब से टिफिन सेंटर, टिफिन सेंटर से कैंटीन, कैंटीन से कोचिंग सेंटर, कोचिंग सेंटर से रेस्टोरेंट, एंड स्टिल ये था कि अभी भी कुछ बाकी है, अभी भी कुछ बाकी है। वो शायद जब BUSINESS में आने के बाद मैं बताऊँगा, बट शायद ये था कि अभी भी कुछ बाकी है। और आई होप आप लोगों ने पैराबल ऑफ पाइपलाइन पढ़ी है। मुझे ट्रस्ट में मैंने कभी किताब नहीं पढ़ी थी, लेकिन जब मैं मैंने सफदरजंग के इनिशियल सिक्स मंथ निकाले तब मुझे ये था कि मुझे एक parallel source of income create करना है which will give me fifty thousand rupees I N R, so that life आसान रहे। और उस फिफ्टी थाउजेंड I N R कमाने के चक्कर में डेढ़ लाख रुपए हर महीने जेब से लग रहे हैं। अभी पापा से, पापा को पैसा भेजना बंद कर दिया है। और उस समय मैं, मेरी शादी भी होगी, न्यूली मैरिड था, तो वाइफ को भी चाँद तारे तोड़ लाने की बात करते हैं, वो भी नहीं हो पा रहा था, तो वहां तो प्रॉपर बात ही नहीं हो पा रही थी, तो वहां पे भी फ्रिक्शंस थे। तो हर चीज कहते हैं ना, हर चीज बिखर सी गई थी। मैं यही सोचता था कि यार करना तो कुछ अच्छा चाह रहा था, ये हो क्या गया है और इसको सही कैसे करें हम। तो मैं हर रात को, हर, हर रात जब मेरी नाइट शिफ्ट होती थी, and I am telling you, अब मुझे समझ में आता है जब हम अफर्मेशन की बात करते हैं, अब मुझे समझ में आता है हर रात में बैठ के ना लिखता था कुछ, तो मैं मतलब गणित बिठाता था कि इधर से पैसा आएगा तो इसको दे दूँगा, उधर से पैसा आएगा तो इसको दे दूँगा, यहाँ ऐसे करके ये मैनेज कर लेंगे, फिर अगले तीन महीने में ये कर लेंगे। मैं हमेशा बैठा बैठा लिखता था, कुछ तो होगा लाइफ में, कुछ तो मिलेगा। एंड वन फाइन डे किसी ने मुझे बोला कि भाई सुनो, तुम इतनी मेहनत करते हो, तुम, क्योंकि मेरा, मेरा जो रूटीन था वो सुबह साढ़े छह सात बजे से शुरू होता था, रात को दो बजे तक चलता था। एंड लोग देखते थे कि ये चल रहा है, लेकिन स्टिल हाँ, मैंने कभी लोगों को ही नहीं बोला कि मेरे साथ क्या हो रहा है। वो चेहरे पे स्माइल रख के मैं बोलता था सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन अंदर तो ये था कि भाई कुछ और करना पड़ेगा लाइफ में।
राइट? तो किसी ने मुझे बोला कि अरे भाई सुनो, तुम इतना सब कुछ ढूंढ, इतना सब कुछ कर रहे हो, बट अभी तो स्टिल यू आर सेम, कुछ नहीं बदला है, चल क्या रहा है? तो मैंने बोला लगे हुए कर रहे हैं। एंड देन सडनली धीरे से उस इंसान ने मुझे बोला कि मैं भी कुछ कर रहा हूँ, लाइफ में कुछ अच्छा मिल गया है, एंड लाइफ कुछ महीनों दिनों सालों में सही हो जाएगी। एंड मैंने तुरंत पकड़ लिया, ट्रस्ट मी, लाइक वो कहते हैं ना मैग्नेट एंड देन मेटल वाली बात थी, खटाक से मैंने पकड़ ली उस बात को कि ऐसा क्या है बताओ, क्या है बताओ आप। और मैं पीछे पड़ गया, ट्रस्ट में मैं पीछे पड़ गया, मैं लुकर था। मुझे ये लगा कि आज बताएंगे कल से पैसा आएंगे तो रेस्टोरेंट से, रेस्टोरेंट में पैसा जेब से तो नहीं जाएगा ना भाई, जेब से पैसा जाएगा तो दिक्कत है। तो ये था कि आज ये बता रहे हैं कल कुछ मिल गया, और कल कुछ मिल गया तो अपना काम सेट हो गया। मेहनत करने से डर नहीं लगता। ये हमेशा से था कि गांव में रहते थे, खेत खलियान भी करते थे, स्कूल भी जाते थे, दोनों साथ में मैनेज करते थे, तो मेहनत से लेके कोई डर नहीं है। तो उन्होंने बोला कि BUSINESS है, ये है, वो है, लाइफ सेट हो जाएगी। मेरे, मैंने बोला भाई क्या है वो बताओ, ये तो सब ठीक है। तो मैं ये सोचता था कि यार ये इंसान मुझे क्या BUSINESS बताएगा, मैं चार BUSINESS करके बैठा हुआ हूँ। एंड अब आप लोगों को मैं बता दूं कि ये मुझे किसने बताया and who referred me. So ये मुझे none other than my friend, my upline Surendra भाई ने मुझे ये बताया। ओके, उन्होंने मुझे ये बताया एंड देन उन्होंने मुझे इस BUSINESS में रेफर किया। बट उन्होंने बोला कि यार देख ये एक प्रोसेस है। एंड ये क्यों हुआ, बिकॉज हम दोनों, हम दोनों एक ही डिपार्टमेंट में जॉब करते थे और we were friends and then एक साथ जॉब करते थे। तो ये था कि मैंने बोला अरे क्या है बता दो यार, आप बहुत घुमा रहे हो ये वो, मुझे बताओ क्या है। तो उन्होंने बोला टाइम लगेगा। तो मैं ये सोचा था टाइम क्यों लगेगा यार, कल बता दो, अभी बता दो क्या है। तो उन्होंने बोला कि there is a process and then सारी चीजें होने के बाद मैं प्रेजेंटेशन के लिए गया, मेरा प्रेजेंटेशन हुआ, ओके, प्लान देखा मैंने एंड देन प्लान देखते ही मैंने, मुझे कुछ चीजें ना बहुत एक्साइटिंग लगी यहाँ पे, जो मेरे मेरे माइंड में और पिछले पांच साल में पहले से ही चल रही थी कि मुझे ना बल्क में पैसा कमाना है। ओके, एंड बल्क में पैसा मतलब पांच सात हजार दस हजार नहीं, मतलब महीने के पचास हजार लाख रुपए आए ना तो कुछ कर पाए, उस पैसे का कोई यूटिलाइजेशन हो जाए। तो ये था कि बल्क में पैसा आएगा। तो मेरा, मेरा थॉट प्रोसेस तो पचास हजार लाख रुपए कमाने का था। यहाँ पे ये बात, बात कर रहे थे nine point two five lakh rupees की पोटेंशियल है, आपको कितना कमाना है। तो मैं ये सोचा भाई इतनी पोटेंशियल है इतना ही कमाएंगे, मेहनत करेंगे, खूब मेहनत करेंगे। तो बोला वीकली है। तो मैंने कहा इससे अच्छी बात ही क्या है। तो एक चीज ये मुझे बहुत एक्साइटिंग लगी। दूसरा उन्होंने बोला कि ये BUSINESS जो है NETWORK MARKETING का है। ट्रस्ट में मुझे NETWORK MARKETING का पता नहीं था कि NETWORK MARKETING क्या होती है, बट ये मुझे पता था कि कस्टमर बेस क्या होता है। तो ये तो मुझे पता था कि कस्टमर बेस क्या होता है। जैसे NETWORK MARKETING में बहुत सारी NETWORK MARKETING कंपनीज है, उनका एक काम करने का तरीका उतना मुझे आइडिया नहीं था, बट कस्टमर बेस का मुझे पहले से पता था कि मेरे रेस्टोरेंट में मैं यही चाहता था कि भाई एक इंसान डेली आए, डेली खाए, वो भी दो चार लोगों को बताए, वो भी दो चार लोगों को लेके आए, तो मेरा गल्ला बने, तो मेरी लाइफ सेट हो जाए।
तो ये तो मुझे पता था। तो दोनों चीजों को लेके मैं ओके हो गया। मैंने बोला डन डन। एंड जब जिस दिन मैंने प्लान देखा उस दिन फिफ्थ ऑफ फरवरी था 2015, 5 फरवरी को मेरी सैलरी आई थी, जाने वाली थी, उससे पहले ही वो चली गई। कहाँ चली गई? So I got sign up. And then मैं नीचे आया, आ, मेरा फर्स्ट फ्लोर पे प्लान हुआ, मैं नीचे आया। नीचे आने के बाद मैंने मेरे मन में कैलकुलेट किया, मैंने सोचा नौ अट्ठारह सत्ताईस और छत्तीस, मतलब अगले महीने अपना अपना सारा कर्जा सारा लोन सब चूक जाएगा, लाइफ सेट हो जाएगी और बस भाई फिर तो अब कुछ, कुछ पंगा नहीं लेंगे लाइफ से, आराम से सीधी गली चलेंगे, सीधी गली आएंगे, क्योंकि एक बार इतना पैसा आ गया। तो मैंने यही फिर शेयर किया, तो उन्होंने बोला नहीं तुमने कुछ गलत समझा, वो 4 साल की बात कर रहे थे। तो मैंने सोचा 4 साल में ये पैसा आएगा, तो फिर मैंने बोला ओके ठीक है। तो मैंने कुछ नहीं बोला, मैं अपने आप को बहुत स्मार्ट समझता था कि यार इनको ज्यादा बताएंगे ना तो पुल कर लेंगे, वापस खींच ले आएंगे। तो मैंने कुछ नहीं बताया, अपनी लाइफ में मस्त हो गया। एंड मैंने 6 महीने लगाए ये इन सब चीजों के अंदर, और six month after six month, month of July मैं वापस लौट के आया। मैंने बहुत सारे लोगों से सुना, बहुत सारे लोगों से समझा, बहुत सारे लोगों से जाना, अच्छे दोस्त, अच्छे रिश्तेदार, अच्छे अड़ोसी, अच्छे पड़ोसी, अच्छे कलीग, सब ने मुझे गाइड किया इस BUSINESS के बारे में। कुछ लोगों ने तो मुझे ये भी बोला कि तुम बता, मैं तेरा कल पैसा लग-, निकलवा देता हूँ। बट मेरे साथ समस्या ये थी कि जिसने रेफर किया वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त, और जो ये निकलवा रहा है वो भी मेरा अच्छा दोस्त, मना किसको करूं मैं? तो मैं किसी को मना नहीं किया। मैं ये बोलता ठीक है यार, मैं सुरेंद्र भाई को बोलता यार आप जब कमा लोगे ना तब मेरे, मेरी तरफ देख लेना एक बार, थोड़ा बहुत जो भी है मेरा वापस कर देना, जो भी है करवा देना। वो कहते अरे तू आके काम कर। मैंने कहा ठीक है मैं आता हूँ। तो बट मैं हमेशा ये सोचता था अगर इनको बोल देंगे ना कि मैं नहीं आऊंगा तो ये छोड़ेंगे नहीं। तो मैं यही बोलता अभी आता हूँ, अभी आता हूँ, अभी आता हूँ, कभी नहीं गया मैं। बस ये सोच लिया था मैंने, इनको ऐसे ही करते रहो, टाइम निकल जाएगा। बट मुझे अभी भी पता है फरवरी से जुलाई जून तक फिर मेरे जेब से 8-10 लाख रुपए चले गए थे रेस्टोरेंट मैनेज करने में। वाइफ प्रेग्नेंट हो गई थी एंड then family से और फ्रिक्शन चल रहे थे, और मुझे समझ में आया कि मैं कहीं नहीं गया, अभी वही लाइफ चल रही है एंड कुछ नहीं हुआ लाइफ में। एंड then suddenly मुझे ना, मैं मेरा अपलाइन के साथ बैठा और मुझे एक बात रियलाइज हुई जो कि हम में से बहुत सारे लोगों को रियलाइज नहीं होती है। मुझे 6 महीने में हुई, I don't know आप लोगों को कब ये रियलाइज होगी। एंड मुझे सबसे पहली बात ये रियलाइज हुई, सबसे पहली चीज मैंने ये एक्सेप्ट की अपनी लाइफ में कि मैं कोई BUSINESS ढूंढ रहा था, और मैं BUSINESS ढूंढ रहा था 2009 से कि एक ऐसा BUSINESS मिले, एक ऐसा पैरेलल सोर्स ऑफ इनकम मिले जहां पे बल्क में पैसा है।
और मैं ढूंढते ढूंढते, शायद वो कैंटीन में नहीं था इसलिए मैं आ, आ, उसमें गया, टिफिन सेंटर में नहीं था इसलिए कैंटीन में गया, कैंटीन में नहीं था इसलिए फिर कोचिंग सेंटर में गया, कोचिंग सेंटर से नहीं हुआ तो रेस्टोरेंट पे आया, और रेस्टोरेंट से भी नहीं आया तो शायद ये BUSINESS मुझे मिला है। मैंने एक्सेप्ट नहीं किया था ये, ट्रस्ट मी, मैंने एक्सेप्ट नहीं किया था। एंड हम में से कितने सारे लोग आज जो यहाँ मुझे सुन रहे हैं, हम में से कितने सारे लोग जो अभी न्यूली जिन्होंने शुरू किया या जिन्होंने कुछ टाइम से शुरू किया, वी डोंट एक्सेप्ट कि हम कुछ ढूंढ रहे थे लाइफ में और हमें कुछ मिला है। मतलब मेरे साथ ये हो गया था कि छह महीने निकल गए, साइन अप हो गया हूं प्रोडक्ट परचेज के लिए, परचेज रिसिप्ट मिल गई, सब कुछ हो गया, लेकिन अभी भी सोच रहा हूं कि कुछ लाइफ में और मिले। मतलब ये सोचो, सुबह उठा हूं, दरवाजा खोला है और बाहर निकल गया हूं कि कुछ ढूंढूंगा जाके, लेकिन जो दरवाजे पे है वो दरवाजा खुलने के बाद साइड हो गया है, तो आजू बाजू में दिख ही नहीं रहा है कि अरे पास में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी पड़ी है, मैं तो दूर ढूंढने के लिए जा रहा हूँ, डेली जा रहा हूँ, डेली अपना दिमाग लगा रहा हूँ, डेली ये सोच रहा हूँ कि मुझे कुछ मिले और मैं लाइफ में आगे बढ़ जाऊं। एंड ट्रस्ट मी, मुझे ये बात बहुत, मतलब मुझे छह महीने लग गए इस बात को रियलाइज होने में कि यार ये वही तो बात है कि जो मैं लिखता था कि कुछ ऐसा मिले जो बल्क में हो और जो लॉन्ग टर्म चले, जहां पे सच में मैं एक पिलर बिल्ड करूं सफदरजंग का तो साठ साल बाद और उसके साठ साल बाद भी मुझे रिजल्ट मिले, या मैं रहूं ना रहूं ना रहूं उसके भी रिजल्ट मिले। ये मैं तब सोचता था जब मैं सफदरजंग में छह महीने का था। तब मुझे ये रियलाइज हुआ कि यार ऐसा ही तो, क्योंकि उस समय मुझे पता नहीं था, बट ये बताते ऐसा थे कि भाई ये जो BUSINESS है ये जनरेशन का BUSINESS है, ये ऐसे बोलते थे भाई ये जो BUSINESS है इसमें नौ लाख पच्चीस हजार मैंने कमाए नहीं थे, मैंने तो एक रुपया भी नहीं कमाया था तब तक, लेकिन ये बोलते थे कि यार ये जो BUSINESS है ना इससे इतना पैसा कमाया जा सकता है, जनरेशन का BUSINESS है, कुछ सालों आप कर लोगे तो उसके बाद में शायद आप काम नहीं करोगे तब भी पैसा आएगा, आपका पोर्टल आपकी फैमिली को ट्रांसफर हो सकता है, लाइक मेरा मेरा पोर्टल मेरी वाइफ को जा सकता है, मेरी इनकम का वो मेरी इनकम उनकी इनकम है बेसिकली, अगर कल मैं ना हूं तो। तो मैं ये सोचता था कि यार ये तो सब कुछ मैं रात को बैठ के हाथ जोड़ के खुदा के सामने और मांगता था कि यार ये सारी चीजें मिले। एंड जब ये दरवाजे के सामने खड़ी है, लेकिन दरवाजा खोल के मैं तो घर से बाहर निकल जा रहा हूँ डेली, मैं देख ही नहीं रहा हूँ कि दरवाजे पे कोई कोई एक अपॉर्चुनिटी पड़ी हुई है, रखी हुई है, जिसको मैं एवरी नाइट में एज ए अफर्मेशन मानो या कि भाई लाइफ अच्छी नहीं चल रही है खुदा से रिक्वेस्ट मानो, कुछ भी मानो, बट मांगता तो डेली था मैं। हर रात में ये सोचता था कि लाइफ ये कहता ना ये कैसे सुलझ जाए, ये गुत्थी कैसे सुलझ जाए अपनी लाइफ की। And then and I am telling you, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, ओके, आपको ये BUSINESS समझ में नहीं आ रहा होगा, there is one part, आप ये BUSINESS सीख नहीं रहोगे, इट इज अनदर पार्ट। आपको ये पता नहीं होगा कि इतना पैसा होगा, वो भी एक अलग पार्ट, राइट। आपको अभी भी ये नहीं पता होगा कि चलो यार ये BUSINESS जनरेशन टू जनरेशन या अगले 25 साल भी अगर ये BUSINESS पैसा देगा कि नहीं, ये अलग बात।
बट क्या आपने मांगा है लाइफ में? कभी कभी कहते ना, कभी आप गाड़ी में बैठे हो, लेट मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, गाड़ी में बैठे हो और विंडो सीट पे बैठे हो, और बहुत बार ऐसा होता है कि विंडो सीट पे बैठे बैठे हम खो जाते हैं, मतलब हमारा इमोशन है जो है वो इतना हाई होता है, और उस इमोशन में कहते हैं ना, लोग बोलते हैं ना इमोशन में दुआ बददुआ दोनों वाली बात करते हैं, उस इमोशन में दुआ भी निकलती है कि मतलब फटाक से कब से हम उस इमोशन में यूनिवर्स से कनेक्ट कर जाते हैं कि यार जिंदगी में कुछ चाहिए यार, ऐसे कैसे काम चलेगा। तो मैं यही सोचता था, हर बार ऐसे ही सोचता था जब अकेला बैठा होता था उस हाई इमोशन में, यार जिंदगी में कुछ चाहिए, अभी कुछ मिला है बट मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूँ। एंड ये क्यों नहीं कर रहा हूँ मैं एक्सेप्ट? बिकॉज, बिकॉज ये आपकी और मेरी प्रॉब्लम नहीं है, ट्रस्ट मी। एंड आपको मेरी बात बुरी लग रही है, मैं आपको तहे दिल से सॉरी बोलता हूँ। मैं आप सब लोगों का इंटेंट, आपकी I have love and care for you guys, but मुझे सच्चाई तो बतानी पड़ेगी ना, क्योंकि मैं ऐसा था इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। सो, मैं आपको यही बता रहा हूँ कि मुझे अभी भी, मैं आप, मैं सीरियसली बता रहा हूँ कि we all come from a humble background. हम, हम लोग कोई, आप में से कोई ट्रेडिशनल BUSINESS से आता होगा ना, तो उसके लिए थोड़ा ये चैलेंजिंग नहीं रहेगा कि BUSINESS लैंग्वेज सुनना। मुझे तो ये बोलना ह्यूज इंटरनेशनल BUSINESS प्रोजेक्ट में टाइम लग गया कि यार ये बोलना है ह्यूज इंटरनेशनल BUSINESS प्रोजेक्ट। तो बिकॉज हम एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आते हैं जहां पे हम इजीली चीजों को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, क्योंकि हमें बताया जाता है कि ट्रेन में पानी, किसी से पानी लेके मत पीना बेटा, आप समझ रहे हो। तो डिनायल मोड तो हमारा तब से शुरू हो जाता है। बच्चा जब मैं एग्जाम लिखता था, मैं तो चलो इतना इंटेलिजेंट नहीं था, बट मेरे जो दोस्त थे वो इंटेलिजेंट थे, तो वो कभी ऐसे बैठ के लिखते थे कि पीछे दिखाई नहीं दे कि मैं, मैं देख लूं और मैं भी है ना चीटिंग कर लूं, मतलब टेप लूं। वो डिनायल मोड तो तब से चल रहा है, बचपन से हमारा ब्लूप्रिंट ऐसा तैयार हो गया है कि हम ज्यादातर टाइम डिनायल मोड में रहते हैं, राइट। मतलब मुझे अरे ये तक है कि बेटा अगर कहीं दस रुपए गिरे हुए मिले तो चुपचाप घर पे लेके आना, किसी को मत देना, राइट। तो मतलब हमारी अपब्रिंगिंग ऐसी हुई है, राइट, क्योंकि खुद मतलब हमारा बच्चा आगे रहे, राइट, वो वाली अपब्रिंगिंग है, गलत नहीं था, लेकिन कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं चीजें जो थी वो सही नहीं थी, जो मैंने आपको बताया ना अभी कि एग्जाम में भी ये कि अगर कोई बाजू वाला पास हो जाए तो कितनी अच्छी बात है, लेकिन वो हमें सिखाया ही नहीं गया। तो हमें डिनायल मोड ज्यादा सिखाया गया rather than the acceptance mode. And वो, वो बचपन से ऐसा इन प्रिंट हो गया, इन, वो ऐसी चिप फिट हो गई, इनबिल्ट हो गया है कि कहीं हम कहीं पे भी जाते हैं ना तो वो डिनायल मोड सबसे ज्यादा आता है। यस बोलने से पहले हमें, हम नो बोलना प्रिफर करते हैं, राइट। एंड ये मेरे साथ हुआ, और हम में से कितने सारे लोग ऐसे हैं जिनके सामने ये BUSINESS बिल्कुल साक्षात रखा हुआ है, लेकिन स्टिल हम ये सोच रहे हैं।
कि ये मतलब मुझे लाइफ में कुछ अच्छा मिल जाए। मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ, I respect your feelings कि आपको नहीं पता है कि ये BUSINESS कितना बड़ा है। I respect your feelings because मुझे भी नहीं पता था, ट्रस्ट मी। मैं तो यहाँ पे पचास हजार लाख रुपए कमाने आया था। जितनी मेरी, जितनी मेरी सैलरी है उतना ही, उससे कम नहीं बट उतना ही कि यार जितनी सैलरी उतना हो तो एक, एक सम, एक बड़ा अमाउंट मैं सेव कर पाऊं फॉर माय फ्यूचर, फॉर कहते हैं ना लाइफ को रेस करने के लिए, कंफर्ट और बाय, कंफर्ट बाय करने के लिए। तो ये आपको पता नहीं है, नो प्रॉब्लम कि BUSINESS कितना बड़ा है, कि क्या इसकी डेप्थ है, क्या इसकी पोटेंशियल है, वाकई में ये जनरेशन का है कि नहीं है। वो तो आज मुझे समझ में आता है, बीइंग मुझे आठ साल होने को आए, आज मैं आपको यही बोल सकता हूँ, आप मुझे बोलो कि भाई चौबीस घंटे काम करना है, I am ready for that also, because मुझे पता है कि अब एक गाय है जो कंटिन्यूअस दूध देती रहेगी, हर मंगलवार गाय एक, एक एक्स अमाउंट लीटर जो है वो दूध देगी, तो फिर तो दिक्कत ही क्या है। अब ये तो अंडरस्टैंडिंग और ये एग्जाम्पल तो अब समझ में आ रहे हैं क्योंकि अभी वो जिंदगी चल रही है, लेकिन उस समय नहीं चल रही थी, तो ये एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था मैं। लेकिन एक पॉइंट पे आके मैंने ये एक्सेप्ट किया था कि यूनिवर्सल से मैंने कुछ मांगा है और वो मेरे सामने है आज, और मैंने कुछ बड़ा मांगा है। तो शायद, शायद टिफिन सेंटर, टिफिन सेंटर से बड़ा कैंटीन था, एंड देन कैंटीन से बड़ा रेस्टोरेंट था, और समझ में आया कि कुछ बड़ा है तभी लाइफ में आया है। अदरवाइज कैंटीन के बाद बीच में कोचिंग सेंटर आके रेस्टोरेंट आया, तो कुछ बड़ा है इसलिए ये आया है। And I am telling you, हम एक्सेप्ट नहीं करते हम, और हम क्यों, क्यों नहीं करते? क्योंकि and don't get me wrong है, कभी कभार हम अपने आप के साथ बैठते भी नहीं है और बैठ के ये पता भी नहीं लगाते हैं कि हम लाइफ में है कहाँ और हमें जाना कहाँ है और क्या हम वहां पहुंच गए हैं क्या, right. And I don't know, मतलब ऐसा नहीं है कि मेरा BUSINESS बैकग्राउंड है, बट आई डोंट नो क्यों ऐसा मेरे अंदर था। मैं हर बार यही सोचता था कि इतना सब कुछ करके भी हम वहां नहीं है जहां होना चाहिए। जब मैं टिफिन सेट, मैं जब, जब मैंने स्टेट गवर्नमेंट की जॉब छोड़ के मैं सेंट्रल गवर्नमेंट में आया, तब मुझे ये रियलाइज हुआ। सेंटर की जॉब के साथ टिफिन सेंटर किया तब भी ये रियलाइज हुआ, कैंटीन तब भी रियलाइज हुआ, रेस्टोरेंट तब भी ये रियलाइज हुआ कि जहां जाना चाहते थे वहां नहीं गए, वहां नहीं है। And we do, and, and I am telling you, many of us we don't, हम इस बात को अपने आप से बात नहीं करते कि यार पहुंचे नहीं है वहां पे, राइट। और फिर एक्सेप्ट BUSINESS में आने के बाद भी फिर कुछ लोग, जैसे मैंने ये BUSINESS एक्सेप्ट कर लिया था कि यार ठीक है, एक दिन मैंने बोला अब मुझे BUSINESS करना है, अब यही है मैं ढूंढ रहा था, एक दिन मुझे समझ में आ गया, मैंने चुपचाप मेरे अपलाइन के पास गया, मैंने एक पर्ची में लिख के दिया मुझे पचास हजार रुपए इसमें कमाने हैं और मेरा पूरा टाइम आफ्टर माय जॉब, मैंने अपना रेस्टोरेंट भी एडजस्ट किया किसी के साथ, मैंने बोला अगर मैं मॉर्निंग शिफ्ट में हूँ तो दो बजे फ्री होऊंगा, तीन से नौ मैं आपके चरणों में रहूंगा।
और <laughs> लिटरली मैंने ऐसे बोला। एंड then मैंने बोला अगर मेरी इवनिंग शिफ्ट है तो मैं नौ से दो, नौ से एक आपके पास बैठा रहूँगा, बट आई मुझे पचास हजार रुपए कमाने हैं इस BUSINESS से। ये समझ में ये ये एक्सेप्ट कर लिया था, ये BUSINESS है, ये एक BUSINESS है, ये डिफरेंट BUSINESS है, इसकी इतनी पोटेंशियल है, मैं मांग रहा था, मेरे डोर पे है, मुझे मिला है, मुझे करना है। चैलेंज ये था कि यहाँ का एनवायरनमेंट अलग है, यहाँ का कल्चर अलग है, राइट। तो उसको भी एक्सेप्ट किया। फिर मतलब आधी रात को गुड मॉर्निंग बोलना बहुत आसान नहीं था भाई, सच बोल रहा हूं मैं। बड़ा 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 टाइम लगा इस बात को पचाने में कि अरे यार ये क्या सिस्टम, ये इनका क्या सिस्टम है, आधी रात हो रही है, गुड मॉर्निंग भाई और गुड मॉर्निंग सर। मेरे को बहुत मुश्किल हुई ट्रस्ट मी। बट मेरे लिए ये था कि जिसको जो मेरे इर्द गिर्द जो लोग थे उन्होंने इस बात को मुझे बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया था कि why we say this like, मतलब ये हम क्यों बोलते हैं, गुड मॉर्निंग क्यों बोलते हैं। और आज आपको मैं ट्रस्ट मी, मैं आज आप होमवर्क देता हूँ, आप में से जो भी है ना, आप आउट ऑफ द रिस्पेक्ट कर रहे हो good morning no problem, but आप पूछो अपने अपलाइन से जाके कि भाई ये गुड मॉर्निंग का क्या लोचा है, <laughs> what is the science behind this. But trust me, एक चीज याद रखना, वो आपको लॉजिकल एग्जांपल नहीं देंगे। आप समझ रहे हो मेरी बात कि मतलब ये मैं तो मैथ्स नहीं पढ़ा, साइंस नहीं पढ़ा हूं कि ये दो केमिकल डालने से ये ऐसे धुआं उठेगा और एक ये बनेगा, नहीं। बट वो आपको, क्योंकि हमारा BUSINESS लॉजिकल है नहीं, वो आपको बट ऐसे एग्जाम्पल ऐसा रिप्लाई देंगे, आपको समझ में आएगा कि वाई दिस। तो मैंने बोला ना कि यहाँ का कल्चर, यहाँ का एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग है। आप छोटे को भी सर बोलना पड़ रहा है, बड़े को भी सर बोलना पड़ रहा है, ये भी टफ था। बट मेरा अपलाइन ने बोला तुम सर बोलो, भाई बोलो, जो बोलो, बट तुम्हें ये पता होना चाहिए कि the one who is in front of you before you is your senior. If you want to learn then you have to respect and then आप उसको कुछ भी बोलो। ये मुझे समझ में आ गया कि यार हाँ, अगर मेरे से एक दिन पहले भी है, ही इज माई सीनियर, और अगर वो मेरा सीनियर है तो मुझे उससे सी-, अगर मुझे ग्रो करना है तो मुझे उससे सीखना है, और मुझे उससे सीखना है तो मुझे उसको रिस्पेक्ट करके सीखना है, तभी रिस्पेक्ट तभी सीख पाऊंगा, बिकॉज टीचर का लड़का था तो ये तो समझ में आ गया था। तो फिर भाई और सिस्टर और बहन बोलने में मुझे कोई दिक्कत नहीं, सर मैम बोलने में, बट डिफरेंट एनवायरनमेंट है, राइट। कम पढ़ा लिखा भी को भी वही बोलना पड़ रहा है, ज्यादा पढ़े लिखों को भी वही बोलना पड़ रहा है, तो इन्वायरमेंट अलग था, कल्चर अलग था, तो एक्सेप्ट नहीं कर पाया मैं। बट ठीक है, अपलाइन के साथ रहते रहते अच्छी बात ये रही कि मैं मेरे अपलाइन के साथ मैंने ज्यादा टाइम स्पेंड किया, और ज्यादा टाइम स्पेंड करने के बाद, मतलब जुलाई से मैंने ज्यादा टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया था, तो ज्यादा टाइम स्पेंड करने से मुझे इन बातों में क्लियरिटी मिलने लगी। मैंने हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट नहीं किया, हंड्रेड परसेंट तो मैंने आज एक्सेप्ट किया है कि, कि मैं अभी मेरे लिए सब मेरे भाई बहन सब मेरे यही, यही मेरे भाई बहन है।
मैं जितना मेरे रियल ब्रदर को फोन नहीं करता हूँ उतना तो मेरी कॉलिंग उसमें इन लोगों का ही नाम होता है, राइट? मतलब मैं उनसे ज्यादा इन लोगों को जानता हूँ बेसिकली, अगर आज की बात करूँ तो। सो, ये चीजें अब हुई, बट तब मैंने मान लिया, आप समझ रहे हो। पहले कहते ना दिलो दिमाग, पहले सिर्फ दिमाग से माना था, दिल से नहीं माना था। अब दिल दिमाग सबसे मान लिया कि यही है। और ये क्यों? क्योंकि ये ऑटोमेटिक, ये एक प्रोसेस है जो टाइम स्पेंड करने के बाद खुद ही हो गई थी। एंड then ACCEPTANCE में हम यहाँ का वर्किंग स्टाइल भी एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि एक ट्रेडिशनल BUSINESS होता है, दुकान खोलते हैं, अगरबत्ती लगाते हैं, इससे मैं गया हूँ, गुजरा हूँ, आप समझ रहे हो। मैं सुबह डेली फोन करता था लड़कों को कि भाई अच्छे से करके अगरबत्ती लगाना, गल्ला वल्ला सब सही से देखना, मतलब साफ सब हर चीज, क्योंकि ट्रेडिशनल BUSINESS में होता ना, यहाँ तो वैसा कुछ है ही नहीं। तो मैं एक ऐसा BUSINESS साथ में करते करते ये BUSINESS शुरू किया हूँ, तो मुझे इस बात में भी बहुत टाइम लग रहा है कि यार कोई दुकान नहीं है, क्या खोलना है, क्या बंद करना है, मतलब कुछ नहीं समझ में आ रहा था। और मुझे लगा यार BUSINESS तो बहुत आसान होगा, क्योंकि मैं BUSINESS करता हूँ ना इसलिए। और मुझे लगा इनको क्या आता होगा यार, ये मैं मैं बिजनेसमैन हूँ पिछले पाँच छह साल से, इनको कुछ नहीं आता है। तो मैं इस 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 वह में मैं ही था मैं। बट मैंने फिर धीरे धीरे यहाँ का वर्किंग स्टाइल भी किया कि यार ये मुझे डे वन पे बताया गया कि हम ई कॉमर्स BUSINESS का पार्ट हैं, which means direct selling and traditional business there are two different, दो दो पहलू, एक इधर एक इधर है, राइट? तो I am not doing the traditional business, तो ट्रेडिशनल BUSINESS की तरह ये नहीं चलेगा, दुकान, शटर, अगरबत्ती, ये सब सामान कोई आ रहा है, कोई लेके जा रहा है, मैं अपने हाथ से दे रहा हूँ, हाथ, हाथ से पैसा गिन रहा हूँ, रसीद बना रहा हूँ, लाइट बंद कर रहा हूँ, ऑफ कर रहा हूँ, रात को घर जा रहा हूँ, वो नहीं होगा। ये अलग है, ये DIRECT SELLING, NETWORK MARKETING ये अलग है। ये मैंने एक्सेप्ट किया, एक दिन में नहीं हुआ। मैंने बोला ना, ये एक ऐसी प्रोसेस थी कि पहले एक बोतल में एक ही बूंद डाला, फिर धीरे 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 डालते डालते आज पूरी बोतल ही वैसी है। Are you getting my point? उस दिन शायद मेरा अपलाइन इतना मुझे बोल देता तो मैं यही बोलता कि यार बहुत टाइम लगेगा मेरे को सीखने में, लाइक मुझे वही करने दो जो मैं कर रहा हूँ। सो मेनी ऑफ अस, जितने भी लोग नए हैं आज मेरे सामने बैठे हैं, दे डोंट एक्सेप्ट। तो मैं आप लोगों से यही बोलूंगा, जो गलती मैंने की प्लीज ये मत करना। हमारा BUSINESS बहुत खूबसूरत है, हम जिस बैकग्राउंड से आते हैं, आप इसको एक्सेप्ट करिए। ये आपके लिए, आपने मांगा है, आपको मिला है, आपके दरवाजे पे है। एनवायरनमेंट अलग है, कल्चर अलग है, वर्किंग स्टाइल अलग है, बट बहुत बढ़िया है, ट्रस्ट मी, इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। बिकॉज वर्किंग स्टाइल, मैंने बोला ना, आज मैं, मैं सोचो मैं दुनिया में कहीं पे भी हूँ, मुझे किसी ने बोला कि आपको बात करना है, मैं गया, रेडी होके आया, अपनी लैपटॉप वाली दुकान खोली, आपके सामने आ गया। <laughs> तो वर्किंग स्टाइल इतना अच्छा है तो प्रॉब्लम क्या है? इसका कोई रेंट नहीं देना है, राइट? वाईफाई भी आप कहीं से भी कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपके पास खुद का नहीं है तो, बट आपके पास होना चाहिए। Let me tell you one thing, okay?
सो एंड देन लोग ये सोचते हैं कि वो वीकली लाइफ, आप समझ रहे हो मेरी बात कि वीकली लाइफ होती है ना, एक हम जॉब में रहते हैं, यहाँ पे थोड़ा वो नहीं है तो वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि क्योंकि यहाँ तो हम बात करते हैं आपसे चौबीस घंटे सात दिन थ्री सिक्स फाइव डेज, बट हमारा सिस्टम ऐसे इनबिल्ट हो रखा है। बचपन से मैंने पापा को हर सैटरडे हर संडे घर देखा है, राइट? तो वो अंदर दिमाग में फिट है। मैंने भी जॉब में यही था, मेरी जॉब तो खैर सैटरडे संडे वाली नहीं थी, मैं शिफ्ट ड्यूटी करता था सफदरजंग में, तो हमें कभी भी छुट्टी मिल जाती थी, लेकिन हमें पता है संडे ऑफ होता है। अब यहाँ तो संडे की संडे को भी ऑफ नहीं है, तो हम एक्सेप्ट नहीं करते इसको। So don't repeat, don't do this mistake. आपके दरवाजे पे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, trust me, which can change your life, your family life, सबकी लाइफ वो चेंज कर सकता है। दरवाजा खोल के उसको साइड मत करिए, उसको एम्ब्रेस करिए, उसको गले लगाइए उस अपॉर्चुनिटी को, sit with your working upline and अच्छे से काम करिए। But then the another point जो है which is called the belief system, जो हमें रोकता है इसको एक्सेप्ट करने में। बिकॉज मुझे अभी भी याद है, मेरा पूरा बचपन मेरे पिताजी ने, मतलब घर पे आने के बाद वो भी घर से बाहर नहीं जाते थे, वो भी घर पे ही रहते थे। सबसे ज्यादा जोर इसी बात पे जाते थे, करते थे, भले ही मैं पढ़ूं ना पढ़ूं, मेरे हाथ में किताब होना चाहिए और मेरे अच्छे मार्क्स आने चाहिए। बिकॉज अच्छे मार्क्स आएंगे, ज़्यादा पढ़ाई करूंगा तो अच्छे मार्क्स आएंगे, अच्छे मार्क्स आएंगे तो अच्छी कॉलेज मिलेगी, अच्छी कॉलेज मिलेगी तो अच्छी जॉब मिलेगी, अच्छी जॉब मिलेगी लाइफ सेट होगी। तो BELIEF SYSTEM तो बचपन से ये है, तो ऐसे BUSINESS को एक्सेप्ट करने में बड़ा मुश्किल था। एंड दूसरा कि <laughs> बोला जाता है साठ साल मतलब रिटायरमेंट है, मेरे पापा ने जोड़ के बता दिया था कि उन्नीस सौ छियालीस में तुम, तुम्हारा दो हज़ार छियालीस में तुम्हारा रिटायरमेंट होगा। मेरे पापा ने मेरी ज्वाइनिंग देख के बता दिया था। और सडनली कोई बीच में आके हमें ये बोलता है next four to five six years you can make four to five lakh, four to five crore. चार पांच, चार पांच लाख का BUSINESS शुरू करके चार पांच करोड़ रुपए कमा सकते हैं चार पांच साल में। तो BELIEF SYSTEM में ना एरर आ गया, आप समझ रहे हो? <laughs> सडनली एक एरर आ गया कि नहीं नहीं ये सही नहीं है। आप, आप are you getting my point? तो ये जब मुझे समझ में आया कि चार पांच साल में चार पांच करोड़ और चार पांच लाख रुपए लगा के, तो मैं तो पचास लाख रुपए लगा के बैठा हूं, और वो भी एक ऐसा BUSINESS जिसके बारे में मुझे हवा भी नहीं है और जिसके बारे में लोग क्या-क्या बात करते हैं, राइट? तो हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि हमें ऐसा लगता है कि मेहनत से पैसा आता है, विच इज नॉट बैड। वो एक टाइम था, अगर मैं बात करूं उन्नीस सौ सत्तर, अस्सी, नब्बे, दो हजार तक, उसके बाद तो आप देखो ना टेक्नोलॉजी ने इतना टेक ओवर कर लिया है कि सच में मेहनत को बहुत आसान कर दिया है। आज तो खेती भी इतनी टेक्निकल चीजों के साथ में हो रही है, आज तो सब कुछ टेक्निकल चीजों के साथ आप कर सकते हो, मशीनरी के साथ कर सकते हो।
राइट? तो हमारे हम जैसे मैं हूं अभी, मेरे बच्चों को ये नहीं लगेगा, ट्रस्ट मी, ओके, कि पैसा मतलब कितना बहुत मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि वो मुझे देख रहे होंगे ना कि डैड मतलब पापा तो हर दिन घर पे ही है, सुबह उठते हैं आराम से अपना घर पे ही कमरे में बैठते हैं, लैपटॉप अपना ऑफिस उनका वहीं है। बट मैंने मेरे पिताजी को एवरी सिंगल डे घर से बाहर जाते हुए देखा है। तो मेरा ब्लूप्रिंट तो वो सेट हुआ ना कि घर पे बाहर जाके पैसा कमाया जाता है, आठ घंटे बाहर रह के मेहनत करके पैसा कमाया जाता है। मेरा ब्लूप्रिंट वो था, वो तो qnet ने थोड़ा चेंज किया है, बट शायद मेरे बच्चे के लिए ये ब्लूप्रिंट नहीं रहेगा शायद, बिकॉज वो मुझे एवरी डे घर पे बैठे ही बात देख रहा है, घर पे ही बैठ के बात कर रहा हूं मैं, तो उसको ये लगेगा ना कि शायद घर पे बैठ के ही काम हो रहा है, मेहनत नहीं हो रही। तो कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है कि पैसा बाहर जाके मेहनत करके कमाया जाता है, बट ऐसा नहीं है। ये जो direct selling network marketing industry है उसको हम एक्सेप्ट करते हैं, एम्ब्रेस करते हैं, इसके ऊपर BELIEF करते हैं, कंपनी पे BELIEF करते हैं, राइट, इंडस्ट्री पे BELIEF करते हैं, अपलाइन पे BELIEF करते हैं, राइट, प्रोसेस पे BELIEF करते हैं, तो इसको एक्सेप्ट करके BELIEF करते हैं। मैंने, मेरे लिए ये मिसिंग था, इनिशियल कुछ टाइम मेरे लिए ये बिल्कुल मिसिंग था। विश्वास करना मेरे लिए क्यों मुश्किल था मैं बताता हूं आपको। बिकॉज मेरा रेस्टोरेंट था और मेरे <laughs> मतलब जो हमारी टीम हुआ करती थी वो मेरे रेस्टोरेंट में आके खाना, मतलब हमारे रेस्टोरेंट में ही कभी-कभी शाम को आके बैठती थी और वहीं एसोसिएशन करते थे। तो मेरा एक कान वहां अंदर ही रहता था जब ये बात करते थे कि अच्छा उसका पेमेंट आएगा, उससे पेमेंट मंगवा लो, अच्छा उस, उसका ये कर लो, तो मुझे ऐसा लगता था ये पेमेंट लेते हैं फिर कहीं तो इन, इनका ऑफिस है वहां जाके ये बांट लेते हैं। मेरा BELIEF SYSTEM ऐसा था, क्योंकि मुझे था कि यार ऐसे कुर्सी पे बैठ के और पेपर पे लिख के किसी को समझा के और ऐसे करके ठीक है प्रोडक्ट भी मिल गया, BUSINESS भी है, लेकिन ऐसे तो करोड़पति नहीं बना जा सकता। इसका मतलब मैं तो छह सात साल से कर क्या रहा हूँ, 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15 सब निकाल दिया, ऐसे कैसे हो रहा होगा। बट ट्रस्ट मी, BELIEF करना शुरू किया फिर मैंने। एंड मुझे अभी भी याद है जुलाई 2015 के बाद मैंने ये सोच लिया था कि नहीं, अगर ये प्रोसेस है तो मुझे इसके ऊपर BELIEF करना है। मुझे एक इंसान पे सबसे पहले BELIEF करना है, which is my upline who referred me in the business. दूसरा, मुझे उस आदमी पे BELIEF करना है, those who are doing my activity, जो मेरी एक्टिविटी कर रहे हैं। ये दो लोगों पे मुझे बिल्कुल बिल्कुल जो ब्लाइंडर्स होते हैं ना, वो लगा के मुझे उनके ऊपर BELIEF करना है। मुझे बाहर की दुनिया में कम झांकना है, यहाँ पे ज्यादा देखना है, जिसके साथ मैंने पैसा लगाया उसको ज्यादा सुनना है, उसके उससे ज्यादा समझना है। अब पैसा लगा दिया है मैंने, मेरा एक्सपेंस हो गया है, प्रोडक्ट मिल गया, रिसीट मिल गई, अब मुझे यही करना है। और यही BUSINESS है which will change my life, यही BUSINESS है जहां से पचास हजार रुपये मंथली आएंगे, ये मैंने सोच लिया था।
तो इसको मैंने एक्सेप्ट करना शुरू किया। वही है ना, हर दिन मंदिर के मस्जिद के मंदिर के सामने जाके हाथ जोड़ के खुदा और भगवान को याद करते करते एक दिन आ गए, मतलब कहते ना एक दिन काम आ गए, तो समझ में आ गया कि भाई यही है। मतलब पिताजी बत, पिताजी और माताजी बताते हैं कि भगवान है, खुदा है, बहुत बचपन से बोला था, बट एक दिन गाड़ी छूटती छूटती रह गई तो समझ में आ गया। मेरा एक चेक बना, दो चेक बना, तीन चेक बना, पचास हजार रुपये बनने लगे ना, मेरा BELIEF SYSTEM सातवें आसमान पे था, क्योंकि मेरे रेस्टोरेंट पे तो डेढ़ लाख दो लाख कमाने लग गया था, लेकिन दो लाख जाते थे और एक लाख और जाता था, क्योंकि टोटल एक्सपेंस तीन लाख था। पचास लाख लगा के भी अभी भी जा रहा है, यहाँ चार पांच लगा के कभी एक दो चेक, कभी एक चेक, ऐसे बनने लगा। मैं, मैं जुलाई की नहीं बोल रहा हूँ, बट मैं बोल रहा हूँ धीरे धीरे मेरा BELIEF SYSTEM बनने लगा। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर मेरा BELIEF SYSTEM बनने लगा कि यार अगर मैं एक चेक भी देख रहा हूँ तो मुझे पता है कि इस चेक को कमाने के लिए मेरी जेब से कुछ कॉफी का खर्चा हुआ, उसके अलावा कोई खर्चा नहीं हुआ हमारा मेरा। बट मेरे रेस्टोरेंट में तो एवरीडे नया खर्चा है, इतना पैसा लगाने के बाद भी। तो ये था कि BELIEF SYSTEM बनने लगा मेरा। And then and many of us, जो जितने भी हम सब लोग बैठे हैं ना, हम कोशिश नहीं करते हैं हो ना वो BELIEF SYSTEM बनाने की, सेट करने की, क्योंकि हमारा एक BELIEF SYSTEM ऑलरेडी बना हुआ है। हम उसको डाइजेस्ट करने की, अपने दिमाग में बिठाने की कोशिश नहीं करते हैं। एंड अगर आप नए हो और अगर आप पुराने भी हो, please don't do this mistake. मैंने बोला ना, BELIEF SYSTEM हम धीरे धीरे भगवान को याद करते, खुदा को याद करते करते एक दिन हम याद कर ही लेते हैं और वो काम बन ही जाता है। ऐसे ही BELIEF SYSTEM आता है। और यही इस BUSINESS में भी ऐसे ही होगा, इस BUSINESS में भी ऐसे ही होगा। मैं भी साइन अप हुआ था तो मैंने भी ये सोचा था एक दिन पचास हजार रुपए कमाऊंगा। ट्रस्ट मी, आई वाज, मैं क्या कर रहा था, मैं वही कर रहा था जो मुझे बोला गया था, राइट। जो प्रोसेस में मैं एंगेज हो गया था, मैं प्रोसेस कर रहा था, तो एक दिन वो सच में बोलते ना कि BELIEF SYSTEM, faith in BELIEF हो ही गया कि यार पचास हजार तो आते हैं, पंद्रह हजार आते हैं तो पचास भी आएंगे। मैं बता रहा हूं आपको, मुझे BELIEF एक बात पे और हुआ था 2015 के अंदर, one of our senior business partner got his Audi Q3। तो मुझे जब समझ में आया कि यार 2015 के अंदर शालू मैम मैक्स आउट हुए थे एंड शालू मैम की ऑडी, शालू मैम Q3 लेके आए थे। तो जब मैं देखा, मैंने कहा यार ये दो लोग मतलब ऑडी Q3 ले आए, तो मुझे ये समझ में आया, मैं, मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, बट मैं ये सोचा यार मैं तो ना ये काम तो नहीं करूंगा, मैं सबसे पहले अपना लोन ईएमआई सब चुका दूंगा, मेरे पास एक पचास लाख आएंगे, क्योंकि ऑडी Q3 पचास लाख की आती है। और मुझे ये समझ में आया कि यार पचास लाख की Q3 आती है, फिर डीजल का खर्चा अलग है।
तो कुछ तो है, इसलिए ये क्यू थ्री आई है और फिर ये डीजल का खर्चा है। तो इन सब चीजों ने मुझे हेल्प किया अपना BELIEF SYSTEM सेट करने के लिए कि हाँ यार, अगर इनको इतना टाइम के बाद 50 लाख अगर ये लेके आए, मुझे भी अगर इतना टाइम लगेगा नो प्रॉब्लम, बट मैं ओडी नहीं खरीदूंगा, मैं अपना कर्जा चुका दूंगा। बट ये छोटी-छोटी चीजें जो है ना, मुझे हेल्प करने लगी मेरा BELIEF SYSTEM सेट करने के लिए, मुझे एसोसिएशन तक खींच के लाने के लिए, मुझे बैठने के लिए, काम करने के लिए। जब मैं देखता था कि किसी एक इंसान ने एक चेक कमाया, दो चेक कमाया, मुझे अभी भी मुझे याद है, आज बहुत सारी चीजें जो अब फैंसी है, राइट, जैसे मैं आपको एप्पल वॉच बता रहा हूँ, राइट, या छोटी-छोटी चीजें हैं, मुझे अभी भी याद है दैट टाइम हम वो बहुत बॉस के है ना हेडफोन वायर वाले, तो मैं देखता था किसी ने एक चेक कमाया, दो चेक कमाया, बॉस का हेडफोन लेके आ रहा है, कोई 15,000 का जूता ही लेके आ रहा है, कोई आज 15,000 की शॉपिंग ही करके आ रहा है, बड़ी नहीं। आज तो मैंने बोला ना, आज तो शायद बियॉन्ड द लिमिट है, लेकिन मैं छोटी-छोटी बता रहा हूँ जो मैंने चीजें नोट की कि यार इसने पंद्रह, पंद्रह हजार का जूता भाई कोई नहीं पहनता, ये मुझे समझ में आ गया था मेरी सर्किल के अंदर, आप समझ रहे हो, लोग पहनते, पहनते होंगे, बट एसोसिएशन के अंदर मैंने 15,000 का जूता पहनते हुए देखा लोगों को, मुझे समझ में आया कि ये BUSINESS चलता है, 15,000 तो कमाए जाते हैं, जिसके लिए मैं स्ट्रगल कर रहा था, फाइट कर रहा था, आप समझ रहे हो, एक चेक मतलब इस BUSINESS से बाहर, तो ये समझ में आया, एक चेक दो, कोई दो चेक कमा रहा है, कोई 15,000 की शॉपिंग कर रहा है, कोई 30,000 की कर रहा है, कोई क्यू थ्री लेके आ रहा है, कोई आईफोन लेके आ रहा है, मेरे पास तब भी सैम-, सैमसंग का मोबाइल था। तो मैंने अपना BELIEF SYSTEM सेट करने की कोशिश की, मैंने एक्सेप्ट किया और आगे बढ़ने की कोशिश की। बट मेरे लिए आसान सिर्फ इसलिए हो गया कि एक चीज जो KNOWLEDGE पार्ट है वो मेरा मिसिंग था इनिशियल पॉइंट में। मुझे लगा कि ये BUSINESS जो है ना बेवकूफ बनाने वाला BUSINESS है। मैं <laughs> 3 बार बोल चुका हूँ, बट अभी भी मैं बोल रहा हूँ, मुझे यही लगा ये बेवकूफ बनाने वाला BUSINESS है। क्योंकि क्या बिज-, एक बात बताओ, एक आदमी जो BUSINESS कर रहा है उसको, उसको तो पता है BUSINESS क्या होता है। <laughs> आप समझे, मतलब मुझे सच में नहीं लगा कि मुझे पता है BUSINESS क्या होता है। वो तो आके उन्होंने पूछा BUSINESS क्या होता है, तो मैंने बोला BUSINESS होता है, BUSINESS होता है प्रॉफिट लॉस। तो उन्होंने बोला ये तो कितना प्रॉफिट लॉस तो एक पार्ट है, आपका इन्वेस्टमेंट है उससे प्रॉफिट और लॉस होता है, वो अलग पार्ट है, BUSINESS क्या होता है ये तो रिजल्ट है। तो मैं भी काफी देर तक ऐसे घुमाता रहा कि क्या होगा क्या, पर उन्होंने बोला exchange of good service and values. तो मुझे लगा हाँ ये भी है। तो मुझे इतना क्लियरिटी नहीं पता था, बट मुझे सच में ये लगता था कि मुझे BUSINESS आता है, आप समझ रहे हो, मुझे पक्का पता था कि BUSINESS आता है। मुझे, मुझे पता है कि एक है ना, आ, वो ना रेस्टोरेंट में क्यूटी काटते हैं, राइट, एक पैड होता है उस पर लिखते हैं, एक मशीन होती है उस पर बिलिंग होती है, वो मुझे पता था। रिकॉर्ड, रिपोर्ट्स, ईमानदारी, सिंसियरिटी, ऑनेस्टी, टाइम पे दुकान खोलना, अगरबत्ती लगाना, भगवान को याद करना, मुझे लगा BUSINESS तो यही होता है, और क्या BUSINESS होता भाई। तो मैंने कभी किताबों पे गौर नहीं किया और मैं स्मार्ट था, मेरा अपलाइन मुझसे पूछता था, पढ़ ली, मैंने बोला हाँ।
<laughs> आप, आप अभी भी मेरा अपलाइन से पूछो, वो बोलेंगे ये इनिशियल में इसने क्या क्या किया, मतलब मैंने बहुत ये सब किया है। Trust me, you sit with my upline और my working upline, you will get to know मैं एग्जैक्टली सेम बोल रहा हूँ आपको। मैंने बोला हाँ पढ़ ली, कौन सी पहली, फिर दो चार दिन बाद पूछा अब, मैंने बोला दूसरी, अब तीसरी, अब चौथी, अब पांचवी, अब खत्म। और मैंने ट्रस्ट में किताबों के हाथ तक नहीं लगाया था। आप ये मानो मैंने ऐसे टच नहीं किया था कि भाई कोई किताब है, मैंने टच भी नहीं किया था सीरियसली। तो फिर मेरा अपलाइन ने बोला okay next process, what is that process? बोला वीडियो। मैंने कहा ओके वीडियो देखते हैं। तो मैंने बोला वीडियो देख लिया? मैंने बोला हाँ। सीक्रेट देख लिया? अब मानोगी नहीं मेरी बात, मैंने सीक्रेट को 20 मिनट देखा, मुझे लगा कि ये कोई डरावनी पिक्चर है, इससे अच्छा है कोई और दूसरी <laughs> पिक्चर देख लेते हैं, और इससे कुछ समझ में नहीं आने वाला है, क्योंकि मेरा अपलाइन ने बोला हेडफोन लगा के देखना, अकेले में देखना, <laughs> कोई और नहीं होना चाहिए। मैंने कॉपी करने की कोशिश की, हेडफोन लगा के मोबाइल में ऐसे देखने के लिए, मैं तो ट्रस्ट में मुझे ऐसा लगा कि ये कुछ और मूवी है, अपने हिसाब की नहीं, अपने काम की नहीं है। मैंने बोला देख लिया भाई। फिर बोला एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक देखा? मैंने कहा डन भाई। एक दिन मेरा अपलाइन ने, मतलब सीपी कनाट प्लेस में हम एसोसिएशन करते थे, वहां कुछ और भी लोग बैठे थे, मुझे भी बुला लिया, नहीं इधर आना। मैं गया, उन्होंने बोला ओके बताओ एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक के बारे में बताओ, हाउ मेनी ब्लॉक्स। तब मेरे को समझ में आ गया कि इसको भी समझ में आ गया है, आप समझ रहे हो। तो मैं नहीं बता पाया क्योंकि मुझे थोड़ी पता था इसमें 8 ब्लॉक हैं, आप समझ रहे हो। और एवरी ब्लॉक एक, एक, एक एवरी ब्लॉक का एक टाइटल है और 15 मिनट उसके बारे में बताया गया, इसीलिए ये, ये 2 घंटे की वीडियो है। तो मेरा अपलाइन ने मुझे धीरे से समझाया, बोला ऐसा है, जाओ किताबें पढ़ो, वीडियोस देखो, ठीक है, ऐसे एकदम एसोसिएशन में आके बैठने से ही काम नहीं चलेगा, थोड़ा BUSINESS भी पढ़ो क्या है। ये जो तुम सवाल लेके आते हो ना, तुम्हारे सवाल truly related to books and videos हैं। तो मैंने बोला, मैंने, मैंने क्योंकि मेरा फ्रेंड भी था ना मेरा अपलाइन, तो मैंने धीरे से पूछा पढ़ना है? उन्होंने बोला ट्रस्ट मी, मैं खुद आलसी था पढ़ने में, लेकिन मुझे सबसे एक्साइटिंग किताबें यही लगी। उन्होंने मुझे ये बोला, और मुझे भी ये समझ में आया कि यार इस बंदे ने पढ़ी है, इसका मतलब पढ़ लेना चाहिए अब, क्योंकि ये दिल से बोल रहा है कि मैंने पढ़ी है, तू पढ़, तेरे सवाल को जवाब। उसने बोला अरे मेरे सवाल इसी किताबों से दूर हुए हैं, तू भी पढ़। तो मैंने उन किताबों को पढ़ना शुरू किया, शुरू किया, वीडियोस देखना शुरू किया। And I am telling you, मुझे ऐसा लगता है, मैं 8 10 12 तो पता नहीं, नर्सिंग की किताबें तो चलो मैंने इसलिए पढ़ी ढंग से कि पास होना है एग्जाम, सर, सरकारी नौकरी पकड़नी है, उन सब चीजों से किया था। इन किताबों को जीरो इंटेंट के साथ पढ़ी कि भाई मतलब कोई एग्जाम होगा कुछ नहीं, लेकिन सबसे एक्साइटिंग, एक्साइटिंग मुझे ये लगी। आज मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ ना, ये कॉन्फिडेंस मुझे जो है ना, ये किताबों ने दिया है, इन वीडियोस ने दिया है। एंड और KNOWLEDGE गेन करने के लिए मैंने क्या किया है, और KNOWLEDGE करने, गेन करने के लिए मैंने सिस्टम अटेंड किया, मैंने वीसीएल अटेंड किया है और ज्यादा KNOWLEDGE गेन करने के लिए मैंने अपलाइन के साथ टाइम स्पेंड किया है फ्री टाइम में। फिर मैंने अपने रेस्टोरेंट का कुछ तो सोल्यूशन निकाला। मैं, मैं बैठता था, इनिशियल तो फेथ एंड BELIEF वाला भी था कि यार देखते हैं तीन घंटे बाद ये क्या करते हैं, अपने को तीन घंटे ही बुलाते हैं ना, दो तीन घंटे बुला के फिर भेज देते हैं, उसके बाद ये क्या करते हैं। रात को नौ बजे भी रुक के देखा, दस बजे भी रुक के देखा, ग्यारह बजे भी रुक के देखा, बारह बजे भी रुक के देखा, एक बजे भी रुक के देखा कि करते क्या हैं ये। हम सबको भेजने के बाद तो समझ में आया कि भाई ये क्या करते हैं, ये कहीं डिनर करते हैं, फिर अपने अपलाइन के पास जाते हैं, फिर पूरा दिन का वो हिसाब किताब करते हैं कि कौन आया, किसकी ट्रेनिंग हुई, कौन रह गया, कोई छूट तो नहीं गया, कल का क्या करना है। एंड then कुछ अच्छी बातें भी करते हैं, लाइफ के बारे में ही सोचते हैं। तो मैं भी, और मेरे को क्या था, मैं रेस्टोरेंट वाला आदमी था, रेस्टोरेंट में कहीं पे मैं भी साथ में बैठ जाता था, मैं तो उनकी बातें भी सुनता और रेस्टोरेंट भी साथ में देखता। बट मुझे इस कैजुअल टाइम में किताब पढ़ के, वीडियोस देख के, सिस्टम वीसीएल एंड कैजुअल टाइम में मुझे ये समझ में आ गया कि मुझे ये, ये जो बोलते हैं ना अपलाइन कि सत्तर से अस्सी परसेंट KNOWLEDGE ऐसे ही मिलती है इस BUSINESS में, इस पे स्टैंप लग गया था मेरे लिए कि यार हाँ। एंड ट्रस्ट मी, मुझे खुद को नहीं पता चला कि प्लेन कब टेक ऑफ करने लग गया है। आप समझ रहे हो मेरी बात? पहले तो बस ऐसा धक्का गाड़ी चल रही थी, अपलाइन पुश मार रहा था, एसोसिएशन आना है, एसोसिएशन आना है, एक्टिविटी करना है, एसोसिएशन आना है, एक्टिविटी करना है। लेकिन जब किताब पढ़ने लगा, वीडियोस देखने लगा, सिस्टम आने लगा, वीसीएल आने लगा, जो कि बड़ा मुश्किल था। आज तो आप सिस्टम ऐसे ऐसे अटेंड कर रहे हो, इंटरनेट लगाते हैं, पूरे घर वाले यूज करते हैं, उस समय सौ रुपए देने पड़ते थे भाई। मतलब स्पीकर कौन है उससे ज्यादा एक्साइटमेंट से ज्यादा एक्साइटमेंट ये होता था कि आज पैसे कैसे देंगे, आप समझ रहे हो। आज तो ये होता है कि यार कौन आएगा आज इस बार, किससे सुनेंगे अपन, उससे पहले ये होता था पैसे कैसे देंगे। और मैं तो सच में, मैं तो सामने जो खड़ा होता था, मैं कहता भाई इस बार तुम दो, अगली बार मैं दे देता हूँ। तो बोला नहीं नहीं भाई अपना अपना दो। तो सिस्टम, वीसेल, इन सब चीजों ने मुझे इतना हेल्प किया। एंड वन मोर थिंग जिसने मुझे हेल्प किया to increase my KNOWLEDGE in this business is called communication. Communication ने मुझे बहुत हेल्प किया। और देखो मैं आप लोगों को भी बताता हूँ, आप में से बहुत सारे लोग ये गलती कर रहे होंगे। अब आई डोंट नो आप में से कितने लोग हैं जो दूसरा NAEEM बने हुए हैं, किताबें घर पे रखी हुई है और डेली आके बोल रहे हैं बहुत बढ़िया किताब है, मजा आ गया पढ़ के, <laughs> और वो टाइटल बता देते हैं कि it is all about pipeline, lifeline. Please don't do this, trust me, मेरी तरह मत करना आप। मैंने, मेरी, मेरे से कुछ सीखना आप, सच में मेरे से आप ये चीज जरूर सीखना कि ना किताबें और वीडियोस को बहुत बहुत अच्छे से पढ़ना है, इनका कोई एग्जाम नहीं होगा। सबसे एक्साइटिंग आज तक की किताबें यही होगी आपकी। You will not believe I have gone through books and videos more than twenty times today. दो तीन बार तो कोविड में वो जो वीडियोस आते हैं वो प्ले कर करके मैंने देखा है, मतलब लोगों के साथ बैठ बैठ के मैंने बोला है चलो कुछ नहीं तो वीडियो पढ़, स्क्रीन शेयर करके किताब पढ़ रहे हो, ओके चलो मैं भी बैठ जाता हूँ। आज तो इतना इंटरेस्ट आता है, आज तो ये पता है कि कौन कौन सी क्या क्या एग्जाम्पल, कौन सी लाइन क्या बोलना चाहती है, अब ये भी समझ में आने लगा है। उस समय तो ये था कि किताब का मतलब है नींद आना है, वीडियोस का मतलब ये होता है, वीडियो तो फिर भी देख लेते हैं, सिस्टम वीसेल का मतलब भाई दो सौ रुपये खराब करने हैं और दो दो घंटे खराब करने हैं, और हर दिन हर संडे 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 जाके करना क्या है, ये तो एक ही जैसी बात होगी। लेकिन ये समझ में आया मुझे कि हर इंसान की अपनी कहानी है और अपना स्ट्रगल है, और वो चैंपियन क्यों है वो बताएगा वहां पे। मेरे अपलाइन एक बार जब मुझे याद है, अब तो मैं ब्रजेश भाई की मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उनके आसपास बहुत रहूँ, ओके, आवर सब हमारे सबसे कहते हैं ना बिलव्ड अपलाइन AVP ब्रजेश भाई, तो अब तो मैं कोशिश करता हूँ कि कहीं मौका मिल जाए और उनके साथ सो लेते हैं। लेकिन उस समय ना वो एक स्पेसिफिक टाइम देते थे, कभी कभार महीने में, हफ्ते में एक बार कभी हमें टाइम मिलता था, राइट। तो वो यही बातें बोलते थे, राइट। और यही बातें जब वो बोलते थे कि भाई अगर वो चैंपियन बना है ना तो उसने कुछ तो किया होगा, सुनना एक बार। तो ये हैबिट डाल दी हमने कि यार ये मतलब ये स्टेज पे आया, कोई बात बोल रहा है ना, कोई तो एक ऐसी बात होगी जो मेरे लिए होगी, एंड वो हैबिट डाली फिर PDS और वीसीएल सुन सुन के, राइट। एंड इम्प्रूव किया अपने आप को कि यार कम टाइम है फिर भी कोश, देखो मैंने तो पहले सिर्फ छानबीन करने के लिए ही टाइम स्पेंड किया कि एक बार भाई देखो अपनी जिंदगी है, शादी हो गई है, बच्चे भी होंगे, कल को जिंदगी हमें जीनी है, फाइनेंशियल सारा देखना है, तो टेस्ट कर लेते ना, ठोक बजा के देख लेते भाई अभी कि क्या क्या अंदर क्या है। तो मैं तो रात को रुक रुक के अपलाइन के साथ उनके घर जा जाके उनके साथ एक ही थाली में खाना खा खा के मैंने ठोक बजा के देख लिया कि ये मेरी, ये जो BUSINESS है, मेरी pipeline, front line, life line, कहते ना मेरा, मे, मेरा फ्यूचर, मेरा करियर बनाना है कि नहीं बनाना है। ये दो जगह मैंने वेरीफाई किया था। एक वीकॉन जाके, which is also part of knowledge, कि मैं वीकॉन गया, वीकॉन सितंबर वीकॉन गया 2015, उस वीकॉन में जाके मुझे ये समझ में आया, वहां जाके मुझे समझ में आया, अपलाइन के साथ रह के ये समझ में आया, this can be my future, my career, my life line, ये मेरा फ्रंट लाइन BUSINESS हो सकता है। तो मैं आप सब लोगों से यही बोलूंगा, यही मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, डोंट रिपीट दिस मिस्टेक. मैंने ये छह महीने किया है। अगर अभी भी आप बोल रहे हो ना अपलाइन को कि मैंने किताबें पढ़ ली और आपने नहीं पढ़ी है, नो प्रॉब्लम, उनको कुछ मत बोलो, अभी से पढ़ो आप। मैं ये कहता हूँ आप चार पेज पढ़ो। मेरे मेरे अपलाइन ये बोलते हैं, ब्रजेश भाई ये बोलते हैं, भाई सुबह उठ के जो पेज अच्छा लगे वो पढ़ो, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। फिर जब आपकी आदत पड़ जाए ना तब उसको सही से पढ़ो, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। सुबह उठे, किताब उठाई, किताब उठाने के बाद आपने किताब उठाई, कोई पेज समझ में आया आपने पढ़ लिया, आप समझ रहे हो, कोई पेज पढ़ लिया, बट जब आपको वो फ्लो समझ में आया, आप सम, आपको अच्छा लगने लगा, आप बोला अब शुरू से पढ़ता हूं मैं। But please start reading books, videos देखना शुरू करिए। ये डिफरेंट वीडियोज हैं, ये ट्रेडिशनल BUSINESS और हमारे BUSINESS को कैसे क्या डिफरेंशिएट करते हैं, क्या है ये सारी चीजें, राइट। आपका फेथ एंड BELIEF, आपका ACCEPTANCE, ये सब आपको गेन करने के लिए है ना, ये बहुत जरूरी है। ट्रस्ट में ये बहुत जरूरी है। इवन अगर आप पांच साल पुराने हो, चार साल पुराने हो, तीन साल पुराने हो, दो साल पुराने हो, एक साल पुराने हो, छह महीने पुराने हो, छह दिन पुराने हो, ये हम सब के लिए आज भी उतनी जरूरी है आगे बढ़ने के लिए। ये बिल्कुल डिफरेंट चीजें हैं, ट्रस्ट मी। <laughs> ऐसा नहीं है मैं बोल रहा हूँ ये मैंने मैंने लिखी है या मेरे अपलाइन ने लिखी है, ये they are the best selling books, right? Best selling book है दुनिया की, और कहीं किसी में qnet नहीं लिखा हुआ है। आप उनको पढ़ना जरा प्लीज। सो, जब मैंने जब जब मैंने अपना BELIEF SYSTEM, अपनी KNOWLEDGE जब मैंने इंप्रूव की, तब मुझे एक बात समझ में आई कि अब आगे मुझे क्या करना है। Okay, and many of us, हम में से बहुत सारे लोग, कुछ लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं, BELIEF नहीं लेके आते हैं, कुछ लोग BELIEF में आ जाते हैं, KNOWLEDGE में नहीं आते हैं, एंड कुछ लोग KNOWLEDGE भी ले लेते हैं। लेकिन लेकिन मेरे अपलाइन ने एक बार मुझे समझाया कि KNOWLEDGE without OWNERSHIP and communication is like a headless chicken. तो अगला पॉइंट यही था कि भाई मुझे अपनी OWNERSHIP लेनी है अब, ओके, एंड OWNERSHIP किस चीज की लेनी है मुझे, राइट? OWNERSHIP मुझे, देखो एक चीज होती है, एक OWNERSHIP मुझे लेनी है, वो है मेरी एक प्रोसेस है। आप अपनी प्रोसेस की OWNERSHIP ले लीजिए 100%। हमारे BUSINESS में हार्डवर्क नहीं है। लोग इस बात से डरते हैं, मैं इस बात से डरता था कि मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि मैं जब भी मेरा अपलाइन से सुनता था तो बोलते थे यार देखो मेहनत करना पड़ेगा यहाँ पे। तो ऐसे सुनते मैं यही सोचता था, मैं ये, मैं अच्छा मेरा ये मानना था कि आप कर्नाट प्लेस में ना मेरे से चार बार झाड़ू लगवा लीजिए और चार चक्कर लगवा लीजिए, मेहनत से डर नहीं लगता, चार पैसे कमा के अपनी जिंदगी कहीं से आराम से जाके जीऊंगा, कोई भी काम छोटा और बड़ा नहीं होता, ये बहुत पहले से पता था, इसलिए मैंने टिफिन सेंटर भी खोला। लेकिन मेरा अप्लाई, मैं बोला हार्ड वर्क किस तरह का है, and trust me later on मैंने बोला ना धीरे धीरे एक्सेप्ट किया, BELIEF किया, KNOWLEDGE लिया, एंड देन उसके बाद मैंने दो चार साइन अप किए। मैंने आई गोट, मैंने अजीज को साइन अप किया, मैंने रफीक को साइन अप किया, मैंने इमरान को साइन अप किया, एंड देन इनको साइन, पहले मैंने साइन अप किया, फिर साइन अप करने के बाद आगे बढ़ा, एंड देन अपने BUSINESS की अपनी प्रोसेस की OWNERSHIP लेना शुरू किया मैंने।
हार्डवर्क यही है हमारे BUSINESS में कि आप अपनी प्रोसेस की 100% OWNERSHIP लीजिए। जो भी ये प्रोसेस है आप उसके ओनर हैं, आप ही उसके मालिक हैं। अगर ये मेरी प्रोसेस है तो मैं इसका मालिक हूँ। And go and talk about the process. भाई देखो, सक्सेस आएगी तो आएगी, तब आएगी, आप समझ रहे हो? This is one part. ऐसा नहीं है, जब मैं भी आपकी जगह पे था, मैं एवरी सिंगल डे ये सोचता था कब होगा यार, कब होगा यार, ये कब होगा, मतलब बिकॉज मुझे है ना हर महीने ईएमआई देनी पड़ती थी, तो मैं महीने में 30 दिन होते थे, तो बात तो मैं 4-5 साल की की है, मैं 30 दिन में भी हर दिन 30 बार सोचता था कब होगा। बट दिन तो दिन के हिसाब से निकलेगा, महीना महीने के हिसाब से निकलेगा, रिजल्ट रिजल्ट के हिसाब से आएगा। तो सक्सेस तो आएगी तब आएगी भाई, जब उसको आना है तब आएगी। मैं सिर्फ इसी बात पे इसी बात पे मैं सोचता रहा हूं कि कब होगा मेरा, कब होगा मेरा, कब होगा मेरा, कब होगा, उससे नहीं होगा। मैं यही सोचता था, ट्रस्ट मी, मेरा कब हो जाएगा। मैं, मैं एवरी सिंगल डे मेरा अपलाइन के पास जाता, मेरा अपलाइन एक piece of paper, white piece of piece paper लेता, वो मेरे खर्चे लिखता, बोलता हो जाएगा। बट लास्ट में <laughs> मैं यही पूछता कब होगा भाई ये, मैं कब हल्का होऊंगा इन सब चीजों से, जरा आप बताओ मुझे। बिकॉज और मैं दिन में, अब मानो मेरी बात, मैं रात को 2-4 बार पूछ लेता था, जब मैं उनके साथ खाने पे बैठता था या अपना डिस्कशन करने के लिए बैठता था, मैं पूछ लेता भाई हो जाएगा ना, मेरा कब होगा, मेरा हो जाएगा ना। तो मेरा अपलाइन एक ही बात बोलता था, एंड आपके अपलाइन भी आपको एक ही बात बोलते होंगे, trust me, and which is that I have to, मेरे को अपनी प्रोसेस का 100% OWNERSHIP लेना है और अपना 100% देना है। सक्सेस आएगी एंड आएगी, ट्रस्ट मी, आप समझ रहे हो। But if I keep thinking about the result without ownership, without knowledge, without belief, without acceptance, तो ट्रस्ट मी इतना डिस्कशन करने से कुछ भी नहीं होगा। मुझे अभी भी याद है, मंथ ऑफ फरवरी 2016 में मैं एलएस गया। Okay, at that time my team count was near about 13 और 14, 13 पीपल। ओके, सारे मिला के इधर उधर सब जहां पे मैंने साइन अप कर रखे थे। एक हमारा जोधपुर, जयपुर मार्केट था, जोधपुर, उदय, उदयपुर से लोग जयपुर आते थे, एंड देन एक हमारा दिल्ली मार्केट था। तो वो सब मिला के मेरे तेरह लोग थे। तेरह लोगों में सक्सेस नहीं आएगी, right? But if I keep following the process, पांच साल बाद हंड्रेड परसेंट सक्सेस आएगी। तो मेरा प्लान मुझे ये बोलता था कि तेरह लोगों में नहीं, तुमने कभी पंद्रह हजार कमाए, कभी तीस हजार रुपए कमाए, कोई महीना गया तुमने पचास हजार रुपए भी कमाए, जैसा काम हो रहा है वैसे तुम पैसे कमा रहे हो, बट तुम अपने BUSINESS की OWNERSHIP लो, प्रोसेस की OWNERSHIP लो। आना जाना, बैठना, काम करना, हर चीज की ओनर, हर चीज की आप OWNERSHIP लो। तब मुझे ये बात समझ में आई, and I am telling you, you can go and check.
देखो मेरा अपलाइन से आप पूछ सकते हो, मैं इनिशियली 6 से 8 महीने बिल्कुल कहते ना बिल्कुल डिनायल मोड में था, बट जैसे जैसे मैं इन चीजों में आगे बढ़ता गया टाइम, मैंने जब ये देखा यार मेरा अपलाइन मेरे ऊपर 6 महीने तक गिव अप नहीं किया, मुझे 6 महीने तक बिठा बिठा के समझा रहा है, जहां जहां मौका, मेरे सारे अपलाइन जो भी मेरे आसपास रहते थे, क्योंकि मेरे रेस्टोरेंट में भी आते थे, मुझे कोशिश करते थे ये कि मैं एसोसिएशन आ जाऊं, वो कोशिश करते थे कि मैं PDS अटेंड करने आ जाऊं, वो कोशिश करते थे कि मैं वीसीएल आ जाऊं, वो कोशिश करते थे कि मैं किताबें पढ़ूं, वीडियोस पढ़ूं, सो दैट मेरे क्वेश्चन आंसर ऑटो करेक्ट हो जाए, मैं खुद से ही सवाल जवाब मिल जाए मुझे। वो कोशिश करते थे कि मैं कुछ ट्रेनिंग्स कर रहे हूँ तो मैं अटेंड करूं। वो कोशिश करते थे मेरे साथ कि मैं वीकॉन चलूं उनके साथ, और मैं गया वीकॉन। तो मुझे ये समझ में आया यही तो एक प्रोसेस है, अब मुझे इसकी OWNERSHIP लेनी पड़ेगी। And then I started taking 100% ownership of all these things, trust me. And then फिर उसके बाद OWNERSHIP का मतलब मैं इतना कितना 100% फोकस का मतलब मैं आपको बताता हूं आज। एंड बहुत देसी एग्जांपल देता हूं बिकॉज मैं गांव का लड़का हूं। कितना वो ब्लाइंडर्स लगाना, ब्लाइंडर्स लगा के काम करना मतलब सुई में धागा देना, आप समझ रहे हो? वो आप उधर देख के ऐसे नहीं कर सकते, मतलब आपको बिल्कुल फोकस होना पड़ेगा दोनों चीजों पे। ये मुझे समझ में आया कि मुझे इतना फोकस होके काम करना पड़ेगा because I am growing now. मेरे अपलाइन ने, मैं काम नहीं करता था, मैं नहीं आता था, मैं इतने नखरे करता था, मेरे इतने टेंट्रम थे, उसके बावजूद मेरा अपलाइन उस प्रोसेस को फॉलो करता था जो कि उसका अपलाइन बताता था कि NAEEM को बुलाना है, टाइम देना है, उसको सिस्टम लेके आना है, उसको वीसे लेके आना है, उसको एसोसिएशन लेके आना है, उसको उसकी 5+3 एक्टिविटी की कोशिश करो, वो पैसा कमा ले, वो सही हो जाएगा। वो जब तो what I am doing for my team, तो मैंने वो OWNERSHIP ली। फिर आप सोचो फोकस, ब्लाइंडर्स, कितना attentive, attentive, attentive in the trainings, लोगों की ट्रेनिंग करने के लिए, टीम बिल्डिंग करने के लिए मैंने अपनी OWNERSHIP लेना शुरू किया। टफ था बिकॉज मेरी पर्सनल लाइफ जो थी वो थोड़ी और कितना और छोटी सी हो गई थी, क्योंकि जब अब मुझे जितना भी टाइम मिल रहा है मैं सब यही कर रहा हूं आफ्टर माय जॉब। और जॉब से भी मैंने छुट्टियां लेना शुरू कर दिया था because my team was growing. I was L S having 13 people, my team was growing. मैंने छुट्टियां लेना स्टार्ट कर दिया था, मैंने लीव्स लेना शुरू कर दिया था। उसी महीने मेरे बेटी हुई थी, मुझे 14 दिन की पेरेंट लीव मिली, वो भी मैंने ले ली। उसी महीने मैं बीएससी कर रहा था, उसका एक महीने की मुझे एजुकेशन लीव थी, वो भी ले ली मैंने। बट मुझे ये था कि मुझे अपने BUSINESS के लिए OWNERSHIP लेनी पड़ेगी, फोकस होके, अटेंटिव होके, ब्लाइंडर्स लगा के, और मुझे अपना टीम बिल्ड करना है। And I am telling you, if you are having लाइक like, आपकी टीम बढ़ने लगी है, अब आपको टाइम हो गया है, आपकी टीम बढ़ने लगी है, आप आगे बढ़ रहे हो। You have to do one thing, even you are alone, you are with five people, ten people, twenty people, thirty people, fifty people, hundred people, two hundred, five hundred, one thousand, कितने भी लोग हैं आपके पास, आप अकेले हो, अपनी OWNERSHIP लीजिए। पाँच लोग हो, पाँच के साथ OWNERSHIP लीजिए। दस हो, दस के साथ OWNERSHIP लीजिए। तीस हो, तीस के साथ OWNERSHIP लीजिए। पचास हो, पचास की OWNERSHIP लीजिए। और OWNERSHIP मतलब मैंने अभी आपको बताया, ये पूरी प्रोसेस है, पूरी प्रोसेस की OWNERSHIP लेनी है, वन हंड्रेड परसेंट OWNERSHIP लेनी है, फोकस होके OWNERSHIP लेनी है, अटेंटिव होके। मतलब आप अटेंटिव का मतलब आप सोचो, मोबाइल में पाँच डंडे होते हैं, एंटीना, आप समझ रहा, आप समझ रहे हो? कभी कभार हम कभी फोन करते हैं, हम बोलते हैं दो डंडियाँ आ रही है, NETWORK कम है। ऐसे ही दो डंडियों वाला अटेंटिव नहीं होना है, दिमाग के पाँचों डंडे होने चाहिए, इतना अटेंटिव होके अपने को टीम बिल्ड करना है। बिकॉज हम लोग एक ऐसा BUSINESS कर रहे हैं जिसकी पोटेंशियल 9.25 लाख रुपीज है, which can be my like generation business. तो भाई क्यों ना इतना अटेंटिव होके मैं इस BUSINESS को करूँ। ये मुझे एक दिन में नहीं आया, छह महीने में सो रहा था, छह महीने फिर मैं जगा, बीकॉन जाके आया, एलएस जाके आया, इतना समझ में आने लग गया कि भाई दिमाग के पाँचों डंडे NETWORK पूरा आना चाहिए टीम बिल्डिंग करने के लिए, प्रोसेस को फॉलो करने के लिए, हंड्रेड परसेंट फॉलो करने के लिए पाँचों डंडे आने चाहिए, तब जाके शायद मैं इस BUSINESS को बहुत अच्छे से कर लूँगा। जैसा बोला है वैसे ही रिजल्ट आएँगे, and by the grace of God अल्हम्दुलिल्लाह आज वैसे ही रिजल्ट है। तो अब आप ये देखिए कि OWNERSHIP में अकेला हूँ, पाँच के साथ हूँ, पंद्रह के साथ हूँ, पच्चीस के साथ हूँ, what is my level of ownership? Without ownership acceptance है, BELIEF है, KNOWLEDGE है, बट OWNERSHIP नहीं है तो कोई मतलब नहीं है। And then if you don't have ownership, then the next part जो शायद मुझे समझ में आया, which is called activity part, आप समझ रहे हो, and the duplication part, activity and duplication part वो नहीं होगा फिर, क्योंकि अगर OWNERSHIP नहीं है तो देन शायद मैं एसोसिएशन आ रहा हूँ, मैं अपलाइन के साथ बैठ रहा हूँ, but I am a lover, right, मैं एक लवर हूँ, मैं आ रहा हूँ बस। बट मुझे ये समझ में आया, मेरा अपलाइन मुझे, मतलब मैं तो आता था, मैं तो पूछ लेता था, मेरे पास दस दस बारह लोग थे, मैं पूछ लेता था भाई मुझे बता दो क्या करना है, एक बार आप मुझे बता दो क्या करना है और इसका इंटेंट क्या है वो बता दो आप मुझे क्या करना है। तो मुझे ये बात समझ में आ गई कि हमारा BUSINESS जो है ना बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल हमारा BUSINESS है। अगर मैं डेली आके या एक रात पहले अपने अपलाइन से पूछ लूँ कि भाई मुझे क्या करना आप बता दो, आप बता दो, मैं कॉपी पेस्ट कर दूँगा धीरे, क्योंकि मुझे इनिशियली बोला गया था, आई डोंट नो आपको बोला कि नहीं बोला है, कि अपने दिमाग को फ्रिज में रखना है।
राइट और रॉन्ग? रेफ्रिजरेटर में रखना है, राइट, फ्रीजर में रखना है, जब पैसा कमाएँगे तब लगाना है। तो सच में देन अपने आप को इस तरीके से ढालने लगा मैं, क्योंकि जब मैं पहले काम करता था तो मुझे समझ ही नहीं आता था कि मैं पूछ रहा हूँ कि बता रहा हूँ। सच में मुझे नहीं समझ में आता था। Initially when I started business मुझे हर बार यही लगता था कि मैं पूछ तो रहा हूँ, लेकिन लेटर ऑन एक साल निकालने के बाद, एलएस जाने के बाद मुझे समझ में आया मैं बता रहा हूँ, पूछ नहीं रहा हूँ। तो ये हैबिट डेवलप की मैंने कि मैं मेरे अपलाइन से पूछूँ कि भाई मुझे क्या करना है। अब मैं अकेला नहीं हूँ, अकेले को तो आपने मुझे संभाल लिया, यहाँ तक पहुँचा दिया, सब चीजें सेट कर ली मेरी। अब मेरे पास पंद्रह लोग हैं, तेरह लोग हैं, अब मुझे क्या करना है। And then he started guiding me step by step. उन्होंने मुझे बोला नहीं यही है, this business is very simple, we complicate it, क्योंकि फिर हम इसको अपने हिसाब से करने की और अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करते हैं। एंड सबसे बड़ी बात यह कि मुझे अभी भी याद है कि कुछ जब इनिशियली इनिशियल टाइम था, बिना एक्टिविटी किए मैं रिजल्ट का आना, रिजल्ट का वेट करता था कि कुछ हो ही नहीं रहा है, कुछ चल ही नहीं रहा है, तो मैं आके क्या करूँ भाई। मैक्सिमम टाइम में मेरा अपलाइन को यही बोलता था, मैं, मैं सच में यही बोलता था, भाई कुछ होगा तो मैं आ जाऊँगा, मैं कर लूँगा। और मेरा अपलाइन इसका रिवर्स आंसर देता था, तुम आओगे तो कुछ होगा तो फिर तुम आगे बढ़ोगे। और मेरा यही था कि कुछ होगा तो मैं आऊँगा तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो मेरा अपलाइन ने बोला तुम आना शुरू करो, तुम एक्टिविटी करना शुरू करो। And I was very confuse कि एक्टिविटी क्या होती है भाई। आप समझ रहे हो, किताब पढ़ रहा हूँ, वीडियोस देख रहा हूँ, सब तो कर रहा हूँ, एक्टिविटी क्या है। And then my upline shared me very beautiful line, trust me. उन्होंने बोला हमारा BUSINESS जो है वो एक BUSINESS है, right? And what we have to do, we have to share our business. We should know our business first, we have to accept, we have to have belief, we have to have knowledge, then we have to have OWNERSHIP के साथ इसको शेयर करना है कि ये हमारा BUSINESS है। सो, उसको शेयर कैसे करना है, वो मेरे साथ बैठ के लर्न करना है, देन इसको शेयर करना है कि हमारा एक BUSINESS है। And what is that business? Is just called talking to people, right? कि लोगों से बात करने का BUSINESS है। अब इस लोगों से बात करने वाले BUSINESS को कैसे शेयर करना है वो आपको यहाँ आके सीखना है। मैं ये सोचता था कि ये शायद मैं अपने घर पे बैठ के या जो भी मेरा थोड़ा बहुत रेस्टोरेंट में वो टाइम निकल रहा था वहाँ बैठ के समझ लूँ, बट मेरा अपलाइन ने बोला you have to come here. जब मैं अकेला था, आप समझ रहे हो, तब जब शायद मैंने अजीज को साइन अप किया, फिर रफीक को साइन अप किया, फिर इमरान को साइन अप किया। एंड ट्रस्ट मी, आज जो मैं ये बात बोल रहा हूँ ना, let me correct this line also कि मेरा अपलाइन ने बोला you are not signing a people, this is the business of changing life. So you say one more life changed.
ऐसे बोलते थे मेरा अपलाइन ऐसे, ये आप मेरा हाथ देख रहे हो ऐसे, तो बोले कि ये प्रोसेस करना पड़ेगा, नहीं मैं BUSINESS जो है ये किसी को मिलेगा, तुम पंद्रह हजार कमाया, मैंने बोला हाँ, <laughs> कभी दो चेक कमाया, मैंने बोला, तो बोला ऐसे ही ये होता है। So you have to share this business idea, right? You have to talk to people, you have to sit with us, then talk to people, and ये ऐसे ही होता है। And by doing this you are, what you are doing is changing life. तो मुझे समझ, एंड इतना तो मैं इतना समझदार <laughs> नहीं था कि मुझे समझ में आया, मैंने बहुत दिमाग लगाया, मैंने बोला यही बोल दो ना कि लोगों को लेके आना, दिस एंड दैट, बट मेरा अपलाइन तो बोल रहा है नहीं नहीं, तीन और तीन सात होते हैं, तुम यही बोलो। अरे मैंने बोला यार ऐसे कैसे हो सकता है कि तीन और तीन सात बोल दूं, मैं तो तीन और तीन छह बोलने में भी आपको नहीं बोलूंगा। बट मेरा अपलाइन ने बोला यार ये प्रोसेस है, इसको ऐसे ही करते हैं, अगर तुम्हारे साथ भी अगर मैं ऐसे ही करता ना जो तुम चाहते हो तो शायद तुम आज यहाँ नहीं होते। अगर जो मैं बता रहा हूँ, जो प्रोसेस मैं बता रहा हूँ, you have to follow that process. तो ट्रस्ट मी, पहले <laughs> डोंट गेट मी रॉन्ग है, बंदे जोड़ने वाला BUSINESS या किसी को टोपी पहनाने वाला BUSINESS या चेन बनाने वाले BUSINESS को धीरे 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 दिमाग में ऐसे बिठाया, किताबों के जरिए, वीडियोस के जरिए, कैजुअल टाइम के जरिए, कम्युनिकेशन के जरिए, अपने आप का अंदर इतना BELIEF लेके आए कि यार this is the business of changing life. पंद्रह हजार तो अपने ही बने ना यार, तीस हजार तो अपने ही बने, तो अगर ऐसे ही करता रहा तो कभी तीस हजार भी बनेंगे, कभी तीन लाख भी बनेंगे। And then I have change the approach. And मैं आप लोगों की भी बोलूंगा, if you are alone then you have to change the approach like that. If you are working with thirteen people you have to change the approach like that, right? You have to, आपको वहां पे भी एक्टिविटी पार्ट करना पड़ेगा फिर with your thirteen people, not alone. क्योंकि मैंने थर्टीन लोगों के साथ काम शुरू किया, तब मैं एलडीसी गया, आप समझ रहे हो, तब मैं सीटीसी गया, तब मैं आईएसबी गया, तब मैं एडवांस आईएसबी गया, तब मैं ये सारी चीजें मैंने अचीव की। तो जब मैं एक्टिविटी अपनी की, तब मैं उस काबिल बना कि मैं एलएस गया। फिर एलएस के बाद मैंने अपनी पूरी टीम की एक्टिविटी करना शुरू किया with the guidance of my upline की मुझे बताओ क्या करना है इन लोगों का, या इनके साथ क्या करना है। Then I went to LDC, some of them went to LS, then then I went to CTC, some, some of them went to LDC, then I went to ISB and some of them, some of them went to CTC. तो ये पूछते पूछते करते करते एक्टिविटी पार्ट करते करते मुझे पता ही नहीं लगा कि वो जो एक दिन बोलते थे ना कि इस BUSINESS में नौ लाख पच्चीस हजार है, वो अकाउंट में भी आने लग गए। I have reached that, that level which was shown me in the plan, but without the activity part we cannot do that. आप समझ रहे हो? अरे ऐसा नहीं है कि मुझे एक दिन में आया। In the month of February I was having thirteen people, February 2016, and in the month of December I was having 130 people, and then 2006, then the next year I was having 560 people, 560 people. It's just because of the activity part, activity and activity. Some of them, they were like, उनमें से कुछ लोग accept नहीं कर रहे, तो I was helping them to accept this business because मुझे पता था ये if I can do this, you can do this.
कुछ लोग को BELIEF नहीं था, मैं इंटरेस्ट में मैं आज आपको भी बोल रहा हूँ, please believe in this business. आप वो करिए जो मिस्टेक किसी ने की है उसको मत करिए, जिसने अच्छा काम किया वो करिए। आप ये BUSINESS आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है, हम सबके लिए भी है, हर उस इंसान के लिए, चाहे आप, आपके पास दो पांच डिग्री है या आपके पास कोई डिग्री नहीं है, राइट? सो बिना एक्टिविटी पार्ट नहीं होगा, right? And I am telling you the last part is the, the part I have. अभी मैंने आपको बताया कि जब मैं एलएस गया, जब मैं एलडीसी गया, तब मेरी टीम में कुछ लोग एलएस गए। जब मैं सीटीसी गया, मेरी टीम में से कुछ लोग एलडीसी गए, because I started duplicating first. मैं मेरा अपलाइन का थॉट, स्किल्स, माइंडसेट, सब चीजें डुप्लीकेट करने लगा। पहले मैक्सिमम लोग हम क्या करते हैं, प्रोसेस को डुप्लीकेट करने में लग जाते हैं, लेकिन मेरा अपलाइन ने बोला प्रोसेस को फॉलो करना है, बट दिमाग में अपलाइन का माइंडसेट, इंटेंट, स्किल्स, इनको डुप्लीकेट करने की कोशिश करना है। I, I still remember one line कि मेरा अपलाइन ने मुझे बोला you have to be a good downline first before becoming a good upline. And मुझे आज तक ये बात याद है, जो भी मुझसे मिलता है मैं उसको ये बोलता हूँ, भाई एक अच्छे डाउनलाइन बनो आप पहले, then only you can be a good upline. Because मेरा अपलाइन ने मुझे बोला, जब मैं मेरा अपलाइन के पास गया कि मुझे ये करना, वो करना, वो करना है, तब मेरा अपलाइन ने बोला you have to become a good downline first, then only you can be a good upline. तो पहले मैंने डुप्लीकेट किया, तब मेरी टीम डुप्लीकेट करने लगी। पहले मैंने OWNERSHIP ली, तब मेरी टीम OWNERSHIP लेने लगी। पहले मैंने एक्टिविटी की, तब मेरी टीम एक्टिविटी करने लगी। पहले मैं एलएस गया, तब मेरी टीम एलएस गई। मैं एलडीसी गया तो मेरी टीम एलडीसी गई। मैं सीटीसी गया, मेरी टीम सीटीसी गई। मैं आईएसबी गया, मेरी टीम आईएसबी गई। मैंने सफायर किया, मेरे लोगों ने सफायर किया। मैंने प्लेटिनम किया, मेरे लोगों ने प्लेटिनम किया। मैंने डायमंड किया, मेरे लोगों ने डायमंड किया। Are you getting my point? So I have to do first that duplication. तो टीम में डुप्लीकेशन बाद में होता है, फिर वो ऑटोमेटिक होता है। आई होप आपने कभी दातोश्री से सुना होगा, monkey see monkey do, right? तो मेरा अपलाइन ने यही बोला बहुत बार, समझ में नहीं आया इनिशियल में ये बोलते क्या है, लेकिन मैंने बोला ना आपको। सो अब मैं आपको इन शॉर्ट सारी चीजों को सम करके बताता हूँ, समराइज करके बताता हूँ। I know कि मैंने कुछ ज्यादा टाइम लिया है, but don't get me wrong, आप लोगों से मौका मिला है बात करने का, तो बात तो पूरी होनी चाहिए, राइट और रॉन्ग। आज आप भाग नहीं सकते हो, मैं आपको भागने नहीं दूंगा। आप फिर भी भाग गए तो कोई दिक्कत नहीं, अगली बार फिर पकड़ लूंगा आपको। <laughs> Maybe there will be a day I catch you again. But जब आप मिले हैं तो दिल से दिल की बात होनी चाहिए, पूरी बात होनी चाहिए, कंप्लीट बात होनी चाहिए। You should know how है। अगर आपको किसी ने बोला है कि ढंग से इनको सुनना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि मैंने क्या सही और गलत किया है। ये तो आपका अधिकार है जानने का, कंप्लीट जानने का, राइट? सो मैं आपको यही बोलता हूँ, वन, वन, वन थिंग जो मैं आपको बोलता हूँ कि ये BUSINESS जो है ना, ये हम सबके लिए एक लाइन है।
मुझे आज साढ़े सात साल हो गए हैं, मुझे नहीं पता ना बारह साल में क्या होता है, लेकिन I know there is a person जिसके आसपास, जिनके आसपास मैं मैक्सिमम टाइम स्पेंड करता हूँ। I know this, मैं उन, उस इंसान को जानता हूँ, तो मुझे पता है, मुझे वो दिख नहीं रहा है, मतलब बारह साल में क्या होता है दिख नहीं रहा है, बट उनके साथ रह के मुझे पता है कि what will be the life after twelve years. तो दिख नहीं रहा इसका मतलब मैं कंफ्यूज नहीं होऊँगा, राइट? मैं डिनाइल मोड में नहीं रहूँगा, मैं एक्सेप्ट ये नहीं, ये नहीं करूँगा, मैं प्रोसेस में प्लग इन हो जाऊँगा। आप समझ रहे हो? मतलब कहते हैं ना, वो टेक ऑफ कब होगी वो बात अलग है भाई, वो सच में मेरी अभी टेक ऑफ हो रही है, बट मुझे पता है कि अभी तो लेट से हवाई जहाज जो मेरा अब अगर बीस हजार उस पे चल रहा है, दूरी पे चल रहा है, मेरा अपलाइन का हवाई जहाज पैंतीस हजार उस पे चल रहा है, तो भाई मुझे प्रोसेस फॉलो करते रहना है, ऑटोमेटिक वो पैंतीस हजार पे भी पहुँच जाएगा। Are you getting my point? But वो प्रोसेस जो है द ACCEPTANCE का, BELIEF का, KNOWLEDGE का, OWNERSHIP का, एक्टिविटी एंड डुप्लीकेशन का, वो प्रोसेस फॉलो करोगे ना आप, चार पांच साल में आपका हवाई जहाज सही में सही से टेक ऑफ कर लेगा, जो आपको बताया जाता है प्लान में वो सब हो जाएगा, राइट? सो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, प्लीज जो मैंने गलतियाँ की वो गलतियाँ नहीं करनी है। अपने अपलाइन के साथ मैंने एक बात बोली बीच में, I don't know आपने रिपीट की, you can talk to my upline, you will same reply मिलेगा। मैंने सच में अच्छे से ठोक बजा के सब चीजें की है, मतलब मैंने बहुत टाइम स्पेंड किया है, बहुत बातें की है मेरे अपलाइन से, आज भी बहुत बातें करता हूं मैं। इससे क्या होता है, इससे मुझे समझ में आता है ना, बातें करके मेरा अपलाइन मुझे समझता है, मैं उनको समझता हूँ, क्लियरिटी मिलती है कि लाइफ में जहाँ किधर रहे, राइट? और जित-, जितना ज्यादा क्लियर होंगे ना उतना ज्यादा मजा आएगा, उतना ज्यादा इनपुट देंगे, उतना हंड्रेड परसेंट काम करने की कोशिश करेंगे, और रात को नींद भी बहुत अच्छी आएगी कि यार सही ट्रैक पे चल रहे हैं। आप समझ रहे हो? तो ये सब चीजें आप एक तरीके से कर सकते हो when you are talking to your upline and you are there with your upline. Are you getting my point? So बस मुझे आपसे यही बातें करनी थी। I know मैंने आपका ज्यादा टाइम लिया, पंद्रह मिनट, बट नो, नो कोई दिक्कत नहीं है। बट मैंने सारी वो बात की है जो मुझे आप लोगों से करनी थी। मैं बस इस, मैं सोचता था कि कभी मुझे मौका मिलेगा, मेरा अपलाइन मुझे बोलेगा कि नहीं आज आपको लेना है, तो मैं वो सारी बातें आप लोगों से करूँगा जो मुझे करनी थी, और आज मैंने की है। एंड मैं आप सब लोगों को सच में, जहाँ मेरा अपलाइन ने मेरी उंगली पकड़ के मुझे तक पहुंच, मुझ तक, मुझे जहां तक पहुंचाया है, राइट, जो मैं बोलता हूँ, अभी बीच में हमने बोला है कि एक वन मोर लाइफ चेंज, तो शायद उन्होंने मेरी लाइफ तो चेंज की है, मेरे बच्चे, मेरा, मेरे परिवार वाले तो शायद उन्हीं की, उन्हीं, उन्हीं की बात करेंगे, right? The gratitude will be there for that person only जिसने मुझे अपलिफ्ट किया, ट्रू। तो मैं आपको यही बोल रहा हूँ कि यही है, मैं मेरा अपलाइन के साथ रह के, समझ के, जान के धीरे धीरे आगे बढ़ा। मैं चाहता हूँ आप सब लोग आगे बढ़ो, जहाँ पे हम सब लोग हैं, राइट? जो, जो भी भगवान ने जैसी भी जिंदगी आज दी है, हम जी रहे हैं, I wish you all कि आप सब लोग वहाँ पे पहुंचो following all these pointers, right?
ठीक है, कभी स्वीट कभी बिटर, कुछ तो ऐसी जर्नी रहेगी, बट एक दिन प्लेन टेक ऑफ करेगा। Please keep following the process 100%। अपना, अप, अपनी तरफ से कोशिश जारी रखना, रिजल्ट आएंगे तब आएंगे, बट रिजल्ट जरूर आएंगे। Okay, so thank you so much, wish you all the best, thank you.